Hello, good morning to all of you. My name is Shivam Singh and we are working on practice session. ठीक है, और प्रैक्टिस सेशन में अभी तक 51 वीडियो आ चुके हैं और 51 वीडियो से हम लोगों ने करीब 4100-4200 के आसपास क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, और एक और इशू था कि इधर बीच वीडियो कम आ रहे थे, तो वीडियो कम आने का ये रीज़न कि एग्जाम आ गए काफ़ी करीब और इंटरव्यू मेरा शेड्यूल हो गया 18 दिसंबर को, तो उसमें काफ़ी टाइम देना पड़ रहा है मुझे, तो इसलिए वीडियो धीरे हो गए, मतलब कम मैं निकाल पा रहा वीडियो। तो ये है कि अब मैं सिलेबस कंप्लीट करा दूंगा यार एग्जाम से पहले, क्योंकि मैं भी जो वीडियो बनाता हूँ इसी से रिवाइज़ कर रहा हूँ। ठीक है, मैंने भी दोबारा रिवीजन स्टार्ट किया है अपने, मतलब जो वीडियो स्टार्टिंग में बना हुआ है पहला वीडियो आज मैं रिवाइज़ करूँगा जहाँ तक है हाइड्रोलिक वाला। ठीक है, तो इसलिए स्लो हो गया है प्रोडक्शन, और लेकिन कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस, उसकी आपने समझ लो। और जहाँ तक लोग परेशान है रोबोटिक्स के लिए या इन सब चीज़ के लिए, देखो आपने 90% सिलेबस आपको आता है, अगर रोबोटिक्स मेकाट्रॉनिक्स ये सब छोड़ दो आप तो 90% सिलेबस कवर है आपका, और इतना आप कर ले जाते हो एग्जाम तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है यार। बड़े बड़े टीचर नहीं है, जैसे मैं गिल सर को फॉलो करता हूँ तो उन्होंने भी यही बोला हुआ कि जितना आपका ESE का कंटेंट है वो आप पढ़िए पहले, पहले उसको आप एकदम रिजिड बनाइए कि आप पूरा पूरा करना है, मतलब 2-3% हो जाए बात अलग है, लेकिन आपको वो आना चाहिए। जैसे अभी हमने NLC का पढ़ दिया तो मेरे 2-3 चीज़ें छूट गई, जैसे कि पहला वॉल फैक्टर वो मैं भूल गया था, तो ये तो मिस्टेक है ना, ब्लंडर है कि आता हुआ क्वेश्चन आप छोड़ के आ गए। दूसरा जो उसमें आए थे डायमेंशनलेस नंबर्स आए थे उसमें गलती हुई। तीसरा जो श्रिंकेज अलाउंस कौन सा नेगेटिव उसमें गलती हुई। मतलब सबका अलग गलत हुआ होगा, लेकिन जो हमारा कंटेंट हमारे पास है जो हमें आता है उसी से गलती हो गई मेनली, तो इसका रिवीजन कम है, ऑब्वियस सी बात है। ठीक है, तो वो पहले आप कवर करेंगे। और जहाँ तक रोबोटिक्स की बात है मैं एक वीडियो में कवर कर दूंगा जो प्रीवियस ईयर आया हुआ है। ठीक है, एट the last पहले मैं जितना हमारा मेन कंटेंट होता है जो हमें आता है अच्छे से, फ्लूइड मैकेनिक्स हो गया ये सब, ये मैं पूरा कवर करूँगा। After that I will cover up robotics renewable energy बहुत कम बचा हुआ है मेरे पास, PDF में उसको रंगता रहता हूँ कि कितना वीडियो मैं बना चुका हूँ। ठीक है, बहुत कम बचा हुआ है, लगभग 90% हम लोग कवर अप कर चुके हैं अगर फ्लूइड मैकेनिक्स को ले लें तो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। और आज तक हमारे इतने सब्जेक्ट हो चुके हैं: turbo machinery, machine design, theory of machine, industrial, SOM, material science, power plant, production, thermodynamics, heat transfer, RAC और IC का ये थर्ड वीडियो जाएगा। ठीक है, और जो प्रैक्टिस है वो सबके लिए यूजफुल है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे अभी NLC दे के आए हो, 78 क्वेश्चंस थे आपकी ESE previous year से, दो क्वेश्चन नहीं थे यहाँ से। पहला जो कि वो था हीट ट्रांसफर वाला नहीं था यहाँ से, और दूसरा क्वेश्चन एक और था कोई प्लास्टिसाइजर करके, वो भी था शायद यहीं से, लेकिन मैंने वो चैप्टर छोड़ा हुआ है क्योंकि वो हमारे कहीं सिलेबस में लिखा नहीं है, ना तो uppsc ae में है ना तो ESE में कहीं वो है नहीं, इसलिए मैंने उस चैप्टर को छोड़ा हुआ है। ओके, तो लगभग कंटेंट वो यहीं से आया था, A to Z question यहीं से थे। तो 3-4 अगर आप ये ESE previous से लगा देते या इसरो लगाया होगा आपने, तो आप 78 क्वेश्चन कर सकते थे NLC वाले एग्जाम में, अगर आपका अच्छा रिवीजन होता तो एक दो बार। ठीक है, और एक और दिक्कत आ गई है मार्क फॉर रिव्यू वाले की, तो वो तो बात का मैटर है, गलती हुई तो हो गई, मैं भी नहीं देख पाया था वो मार्क फॉर रिव्यू कंसीडर नहीं होगा जो लोगों ने किया हुआ है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। और आज का जो वीडियो है वो knocking वाला जो टॉपिक होता है उस पर है। और पहला क्वेश्चन ट्राई कीजिए।
देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें पहली बात, ये मैक्सिमम पावर वाला, ये हमने पिछले चैप्टर में 7th number question था जहाँ मैंने गलत बोल दिया था, मतलब लीन कहना, रिच कहना था, मैं लीन बोल दिया था वहाँ पे, वो गलती हुई थी मुझसे, तो वही से क्वेश्चन ये वाला है। मैक्सिमम पावर के आप सिंपली 12 हमें याद है, 12 होता है 12 से 14 तक, तो यही मिला देंगे, ठीक है। डी का 1 हो गया। आफ्टर that हम पहुँचे आइडलिंग पे, उससे पहले हमने देखा कोल्ड स्टार्टिंग, और कोल्ड स्टार्टिंग में सबसे ज़्यादा फ्यूल लगता है, सबसे ज़्यादा फ्यूल, सबसे ज़्यादा रिच फ्यूल, ओके। तो सी का 5, 3:1 का रेशियो रहता है कोल्ड स्टार्टिंग में, क्योंकि टेम्परेचर जो इंजन का बहुत कम रहता है और स्पीड भी कम रहती है, तो वही रीजन लिखा हुआ है बुक में, मैंने पढ़ा अभी। तो इसलिए सबसे हाई, सबसे रिच मिक्सचर रखते हैं फॉर the cold starting, तो बी का 5 हो जाएगा। उसके बाद आता है आइडलिंग, आइडलिंग के लिए 9:1 हो जाएगा। एंड आफ्टर that cruising, जो क्रूजिंग होता है वो उसको हम कहते हैं पार्ट लोड एफिशिएंसी, मतलब कि गाड़ी एकदम स्मूथ चल रही है पार्ट लोड पे, फुल लोड भी नहीं है, आराम से चल रही है, तो उसमें हमारा जो मिक्सचर रहता है वो लीन रहता है। तो उसमें जो हमारा स्टॉकियोमेट्री रेशियो रहता है 15:1, जो हम मेनली यूज़ करते हैं व्हीकल्स में अपने पेट्रोल इंजन के, तो उससे ज़्यादा रखेंगे लीन, ठीक है, स्टॉकियोमेट्री से लीन रखेंगे कंपेरेटिवली, तो ये हो जाएगा 16:1, ये हो गया क्रूजिंग का थर्ड हो गया, ओके। Then 2531 D answer first का। और एक चीज़ जान लो कि जो डीजल इंजन का जो फ्यूल होता है ना वो लीनर होता है कंपेयर टू पेट्रोल इंजन। अगला क्वेश्चन ट्राई कीजिए।
तो ये जो क्वेश्चन है थर्ड सेकंड नंबर, तो इसमें बोला गया है कि which are the following, इसको हमें अरेंज करना है in the decreasing order of knocking, जिसमें कम से कम knocking हो। तो सिंपल ये देखो, ये जो क्वेश्चन है वो आउट ऑफ सिलेबस है, अब नहीं आते ऐसे क्वेश्चन, ये बहुत पहले क्वेश्चन आए हुए और आगे कहीं सब आता नहीं है, ठीक, लेकिन है सिलेबस करा रहा हूँ मैं, कंटेंट में है। तो देखो जो I type cylinder होता है, जो I type head होगा ना, सॉरी I type head होगा, यहाँ उसमें स्पार्क प्लग यहाँ लगा होगा और उसके जस्ट ऊपर इनलेट और एग्जॉस्ट दोनों लगे होंगे। तो यहाँ मैक्सिमम चांसेस है knocking होने की, मैक्सिमम चांसेस, क्योंकि इनलेट और एग्जॉस्ट एक सेम जगह आ गए हैं, ठीक। और ये दूसरा रीजन की जो फ्लेम ट्रेवल लेंथ होगी बहुत ज़्यादा होगी, ये length, that's why sparking knocking बहुत ज़्यादा हो जाएगी इसमें। तो I maximum knocking, okay. Then जो हमारा एफ वाला हेड है, एफ हेड ये वाला, इसमें सबसे कम knocking होती है, क्योंकि इसमें जो फ्लेम ट्रेवल लेंथ है, ये फ्लेम ट्रेवल लेंथ ये कम रहता है इसका। तो ये इसका स्ट्रक्चर ऐसा रहता है, इस टाइप एफ टाइप दिख रहा है ना, ये यहाँ इनलेट रहेगा, यहाँ एग्जॉस्ट रहेगा। तो ये जो लेंथ है इसमें ये कम रहेगी, इसमें सबसे कम knocking होती है एफ वाले में। तो एफ को आप सबसे कम कर दो, सॉरी एफ को सबसे कम कर दो और आई को सबसे ज़्यादा कर दो। तो ऐसा एक ही ऑप्शन यहाँ पे है ये, ओके। सी सेकंड का सी। और आपको अगर बहुत डिटेल में पढ़ना हो तो ये वीगन नेशन में दिया हुआ है, पढ़ लीजिएगा वहाँ से। Try question number third. ये तो सबको अब आप पेपर अगर आप दे रहे होंगे आजकल पेपर, तो आपको आइडिया लग रहा होगा क्वेश्चन क्या पूछा जाता है क्या नहीं पूछा जाता है। ये सब बहुत पुराने क्वेश्चन है जो कि आप नहीं पूछते हैं, आउट ऑफ ट्रेंड है। अब कहीं आ जाए तो अलग बात, लेकिन पूछता है कोई नहीं है, लेकिन हमें करना है क्योंकि रिस्क नहीं ले सकते हम। और एक दो बार देखो यार, वीडियो जहाँ तक मैं वीडियो बनाता हूँ ना, वो मैं खुद अब रिवाइज करना शुरू कर चुका हूँ। तो यही है कि आप ESE के प्रीवियस ईयर अगर आप 3-4 बार लगा लोगे तो आपको हर क्वेश्चन याद हो जाएगा, और याद होना ज़रूरी है, ठीक है, तभी कॉम्पिटिशन निकलेगा। अभी आप देख रहे हो जैसे मेरिट का 90 के आसपास जाएगी मेरिट, यहाँ तो मुझे लग रहा है, और ज़्यादा भी जा सकती कुछ लोग। जैसे कल मैं सुबह से उठा तो सुबह मुझे लगा यार 100 जाएगी मेरिट, क्योंकि मैंने 2 दिन वीडियो देख लिए थे और कमेंट भी पढ़ लिया था, तो लोग क्लेम कर रहे हैं 100 के आसपास जाएगी। फिर मैंने जैसे शाम होती गई लोग आने लगे वो वाले कि भाई 80 नंबर आ रहे हैं, 82 नंबर आ रहे हैं, तो मुझे लगा कम जाएगी मेरिट। तो मेरिट का क्या है, अब जैसे एक और एक मार्क फॉर व्यू वाला इशू आ गया है, तो वो बहुत मेरिट को फ्लक्चुएट कर देगा बहुत ज़्यादा। जैसे मेरा मुझे याद एग्जैक्टली नहीं, शायद मैंने 5 या 6 क्वेश्चन मार्क फॉर व्यू में रखे हुए थे, अब पता नहीं वो क्या कि एग्जैक्ट याद नहीं, लॉस तो हो ही जाएगा वो मेनली जाके, वही है। Try question number third.
देखो क्वेश्चन सिंपल है, यहाँ पे बोला गया वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी दी हुई है, बोला गया एक्चुअल एयर कितना इंटेक करेगा, तो वो हमें फॉर्मूला पता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का कि V actual upon V swept volume, और स्वेप्ट वॉल्यूम यहाँ पे दिया हुआ है 300 cc, तो बस ये वैल्यू पुट करोगे आप 264 आंसर आ जाएगा। थर्ड का सी। Try question number 4। देखो ये जो क्वेश्चन इसमें दो चीज़ कंफर्म है, जैसे कि ये नीचे वाला है ये डिले पीरियड, तो ये तो कंफर्म आपका कि chain of chemical reaction in the combustion chamber 1 4 available था, इसमें से यही बेस्ट है, ठीक है। इग्निशन मिक्सचर से कोई मतलब है नहीं उसको डिले पीरियड से, मेनली यहाँ से चेन ऑफ रिएक्शन से मतलब है। तो हमारा डी का 4 हो गया, डी का 4 होते ही हमारा जो सी है ऑटोमेटिकली 1 सेट हो गया। और जो ए और बी ऑप्शन है, ए बहुत कंफ्यूजिंग है, इसमें कौन सही कौन सा गलत कोई नहीं कह सकता कुछ भी। जैसे कि ए का अगर पहला पढ़ोगे हाईएस्ट यूजफुल कंप्रेशन रेशियो, तो इसको आप detonation भी कह सकते हो। जैसे दो ऑप्शन यहाँ दिए हुए हैं 2 एंड 3, ये दोनों option knocking rating of fuel से भी रिलेट कर सकते हो इसको आप, और चाहो तो detonation से भी आप रिलेट कर सकते हो इसे। ओके, तो और जो डोप्स का दिया हुआ सिस्टम, डोप्स पता नहीं क्या है, डोप्स पढ़ना पड़ेगा मुझे भी, एडिटिव शायद मिलाते हैं उसी को हम डोप्स कहते हैं। ये मेनली हमारा होता है उसमें CI engine में होता है डोप्स। और इन्होंने एक्सप्लेनेशन कुछ लिखा तो है, पढ़ लेते हैं। Dopes are the chemical additives which are used to improve the combustion performance of fuel। ठीक है, तो आप कुछ इसमें कह नहीं सकते, जैसे कि ये ए के लिए हमारे पास ये भी अवेलेबल है, detonation भी अवेलेबल है, हाईएस्ट यूजफुल कंप्रेशन से देखते हैं ना ऑटो में कहीं ज़्यादा ना हो जाए, नहीं तो वो हो जाएगा, detonation या knocking हो जाएगी। और देखो कोई टर्म फिक्स नहीं है CI और SI के लिए, लेकिन जनरली हम यूज़ करते हैं उसको बस, ठीक है। कोई टर्म फिक्स नहीं है कि CI के लिए detonation है या फिर CI के लिए knocking है, कोई टर्म फिक्स नहीं है ऐसा, ठीक है। तो जनरली हम यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारा वहाँ नहीं होता है इंडस्ट्रियल में स्लैक और स्लैक होता है, एक होता है कि डिले पीरियड, भूल रहा हूँ यार, स्लैक का होता है कुछ होता है, दिमाग सुधर गया मेरे। वहाँ भी जनरलाइज मतलब फिक्स नहीं लेकिन जनरलाइज एक चीज़ है कि इसको स्लैक यूज करेंगे कि इवेंट और नोट पे, और भूल गया और तो क्या फंडा था वाला, ठीक है। तो इसमें कुछ हो सकता है 2 and 3 में। और यहाँ पे जो बुक में आंसर दिया हुआ है वो दिया हुआ है ए दिया हुआ है ए, ठीक है। मतलब इन्होंने ए को 2 से मैच करा दिया है, मतलब हाईएस्ट यूजफुल कंप्रेशन रेशियो को नॉक रेटिंग से मिला दिया है और डोप्स को मिला दिया है detonation से, ओके। अगर आप चाहो तो कर सकते हो ऊपर, लेकिन जो यहाँ दिया मैंने बता दिया आपको। फोर्थ का ए, ट्राई क्वेश्चन नंबर 5। देखो जो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है उसमें बोला गया higher octane number of SI engine SI fuel. तो ऑक्टेन नंबर का मतलब ही है हमारे पास रोड knocking से कि knocking कम से कम होनी चाहिए। और यहाँ पे जो दिया हुआ है हाई हीटिंग वैल्यू सब फालतू है, flash point and low volatility. इसमें यह है कि लॉन्गर इग्निशन डिले, ठीक है, लॉन्गर नहीं होगा तो सेल्फ इग्नाइट होके knocking स्टार्ट हो जाएगी। That's why higher octane number बस रिलेटेड है लोअर इग्निशन डिले से, अरे लॉन्गर इग्निशन डिले सॉरी, ठीक है। तो अगर लोअर इग्निशन डिले हो गया तो तुरंत जल जाएगा, ठीक है, इग्निशन हो जाएगा। और देखो आप एक चीज़ जान लो कि जो SI में जो knocking को रोकेगा जो चीज़, वही CI में knocking कराएगा। जैसे कि SI में कंप्रेशन रेशियो कम चाहिए, CI में ज़्यादा चाहिए, SI में इग्निशन डिले ज़्यादा चाहिए, CI में इग्निशन डिले कम चाहिए, SI में जो फ्यूल का स्ट्रक्चर है कॉम्प्लेक्स होना चाहिए, CI में फ्यूल का स्ट्रक्चर सिंपल होना चाहिए। और क्या क्या है, हाँ, जो चार्ज का इंडक्शन टेम्परेचर है जो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, मान लो एयर और फ्यूल का मिक्सचर अगर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसका टेम्परेचर लोअर चाहिए होता है in the SI case, but in the CI उसको वो हायर चाहिए होता है। That's why we do supercharging in the case of the CI engines and we do not do, we try to avoid supercharging in the case of SI engine, ठीक है। अब मैक्सिमम चीज़ आप देखोगे ऐसा ही है, जो CI में चाहिए वो SI में नहीं चाहिए, अपोजिट होता है मोस्ट ऑफ the cases में।
बस एक में मुझे डाउट है कि जो फ्यूल एडवांसिंग होती है, जैसे कि स्पार्क एडवांस इसमें होता है, उसमें होता है अर्लियर फ्यूल इंजेक्शन, ऐसा कुछ टर्म आता है, उसमें कोई कन्फ्यूजन अभी तक मुझे है, क्योंकि वो मुझे कहीं भी पढ़ने को एग्जैक्ट नहीं मिला, पढ़ने को मिला लेकिन कहीं एग्जैक्ट लिखा हुआ नहीं मिला मुझे वो चीज़, और हर जगह चीज़ें इन्वर्स ही हैं। ठीक है, 6 नंबर ट्राई कीजिए, फिफ्थ का डी हो गया। देखो ये क्वेश्चन अभी आ ही गया। यहाँ बोला गया है कि कौन सी चीज़ है जो कि knoking को CI engine में कम कर देगी, मतलब डीजल इंजन में कौन सी CI knocking को कम करेगा। ओके, देखो यहाँ पे आया है long ignition delay of fuel. अगर लॉन्ग इग्निशन डिले होगा तो उसमें knoking बढ़ेगी CI में, और हमने ऊपर भी पाँचों क्वेश्चन क्या किया कि अगर लॉन्ग इग्निशन डिले है तो knoking कम होगी। ठीक है, यही मिल गया ना आपको प्रूफ, तो ये हो जाएगा हमारे ऑप्शन में पहला वाला। And low self ignition temperature of fuel, अगर low self ignition temperature of fuel होगा तो CI में knoking कम होगी, जबकि अगर लो सेल्फ इग्निशन आप SI में कर दें तो knoking ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ भी ये प्रूव हो गया, तो ये ऑप्शन नहीं आएगा हमारे। ठीक है, अगर हाई इग्निशन टेम्परेचर होता तब CI में knoking को बढ़ाता हो, जबकि high ignition temperature in the case of the SI engine preferable है, हम चाहते हैं कि हाई इग्निशन टेम्परेचर हो। Then अगला है कि लो वोलेटिलिटी ऑफ फ्यूल, ये भी अगर लो वोलेटाइल होगा तो एक ही जगह हमारा जो फ्यूल है इकट्ठा होने लगेगा और एकदम ब्लास्ट हो जाएगा वहीं से। ठीक, 1 and 3 आएगा ऑप्शन में। आपने देख लिया प्रूफ ना कि जो हमें SI में चाहिए वो हमें CI में नहीं चाहिए knoking को रिड्यूस करने के लिए। काफ़ी जैसे कि आप अगर CI engine देखो तो जहाँ से फ्यूल इंजेक्ट होता है वहीं पे knoking होती है, मेनली detonation होता है, और SI engine में फ्यूल के एंड पार्ट में होता है detonation, मतलब सब कुछ उल्टा होता है मोस्ट ऑफ the case, her case में। अगर CI में अगर स्पीड बढ़ा दोगे तो knoking होने लगेगी, और SI में अगर स्पीड बढ़ाओगे तो knoking टेंडेंसी कम होगी। CI में अगर लोड बढ़ा दोगे तो knoking कम हो जाएगा, वही आपने SI में लोड बढ़ा दिया तो knoking बढ़ने लगेगी, सब उल्टा होता है। ज़्यादा मैंने अभी तक सारे केस डिस्कस कर दिए हैं। ठीक है, SI knocking और उसके धीरे धीरे एक साथ से मैंने बताया लोग मतलब उसमें लगते हैं घूमने। और ट्राई 7th number, देखो यहाँ पे जो कर्व है, this curve in the क्या ये फ्लो कर मतलब दर्शा रहा है। तो यार मैं हिंदी का ही बोलता हूँ, काफ़ी अच्छी है। हाँ, मेरा मतलब यूपी बोर्ड से 12th है, क्लास 12th, हाँ सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, क्लास 12th मेरा यूपी बोर्ड से है। आफ्टर that BTech, then आधा अधूरा एमटेक है, ठीक है। तो ये वाई एक्सिस पे क्या है आता है, तो ये देखो बेसिकली जो इन्होंने ऐसे बना दिया, ऐसा होता है, मतलब ऐसे बनाना नहीं चाहिए ना, ये कंफ्यूज कर रहे हैं फालतू का। हमारी विलियम लाइन ऐसे होती है, विलियम्स लाइन, ठीक है, जिसमें ये सेक्शन होता है ब्रेक फ्रिक्शनल पावर, इस साइड होता है मास ऑफ फ्यूल, ओके। तो टोटल फ्यूल कंजम्पशन आएगा वाई एक्सिस पे। सेवन्थ का डी हो गया। 8th number question repetition है क्वेश्चन नंबर 1 का, ओके। ये देख लीजिए क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन सेम क्वेश्चन आ गया है। अब ट्राई कीजिए क्वेश्चन नंबर 9th। देखो जो 9th number question से बोला गया है, 4 ऑप्शन दिए, उसको आपको मैच कराना है। तो एसोसिएशन, एसोसिएशन में चीज़ें जुड़ रही हैं तो वहाँ पे एनर्जी एमिट होती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक, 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 ठीक है। तो ए का 4 हो जाएगा। डिसोसिएशन, चीज़ें ब्रेकआउट हो रही हैं, मतलब हमें अगर कोई चीज़ ब्रेक हो रही है, जैसे वाटर का ड्रॉपलेट ही है और उसको हम ब्रेक करना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी ना, सरफेस एनर्जी, जिससे कि वो ब्रेक हो, ठीक है। तो इसलिए देखते हो कि आप मतलब कहीं मैंने पढ़ा नहीं लेकिन मुझे लगता है जैसे आप सौ में मतलब एक बाल्टी के पानी से नहा लो आप तो कम ठंडा लगेगा, वही आप फव्वारे या सौर से नहा लो तो ठंडा लगता जाता है, क्योंकि उसमें ड्रॉपलेट बनती है, सरफेस एरिया बढ़ता है, सरफेस एरिया बढ़ेगा तो सिंपल है कि उसमें जो एनर्जी है लूज होगी, टेम्परेचर घटेगा। बहुत माइन्यूट डिफरेंस आता है लेकिन होता है ऐसा, ओके। ये मैं जब क्लास 12th में था, किसी ने मुझसे कहा था कि फव्वारे से ठंडी लगती नहाने में, तो जब मैंने मतलब पढ़ा तो 12th में ही दिया गया था सरफेस टेंशन, लेकिन समझ में बाद में आया क्या क्यों ठंडी लगती है। कहीं कहीं लेकिन कहीं बुक में मैंने पढ़ा नहीं ऐसा, मैंने खुद ही ऑब्जर्वेशन किया, ये उस बंदे ने एक्सपीरियंस किया हुआ था, मैंने मतलब उसको एनालिसिस की बस कि ऐसा होता होगा, जैसे कि वहाँ मैं फंस गया। चलो छोड़ो यार, इंटरव्यू की बात नहीं करेंगे, यहीं रहते हैं।
ये क्वेश्चन, हाँ एसोसिएशन मतलब कि जुड़ रही है एनर्जी एमिट होगी एक्सोथर्मिक, और अगर डिसोसिएशन में तोड़ना है किसी चीज़ को तो एनर्जी आपको देनी पड़ेगी, तो हो जाएगा एंडोथर्मिक, मतलब बी का 3 ए का 4। एंड अगर is a flame front, तो फ्लेम फ्रंट कहीं भी ये नहीं कह रहा है knocking के बारे में। अगला हम पढ़ेंगे एबनॉर्मल cumbson, तो ये सिंपल बात है कि knocking होगी यहाँ पे, तो डी का 2 हो जाएगा, डी का 2, सी का 1, 4 3 1 2, 4 3 1 2 कहाँ पे है यार, बी, 9th का बी, 10th try कीजिए। हाँ देखो ये मैं बताना चाह रहा था, जैसे यहाँ लिखा मैंने आपको बताया ना कि SI में जो knocking रोकेगा वही काम, वही फैक्टर CI में knocking बढ़ाएगा। तो यहाँ पे कुछ लोग कंफ्यूज होंगे रिटार्डिंग the spark, कि स्पार्क में रिटार्डिंग करने पे अगर SI में रोक रहा है knocking को, तो CI में एडवांसिंग ऑफ स्पार्क करने पे knocking रुकनी चाहिए। तो यार देखो ये सिंपल फैक्ट है कि CI engine में स्पार्किंग होती ही नहीं है, तो ये फैक्टर, ये वाला कॉन्सेप्ट मत लगाना वहाँ पे जाके, ठीक है। ये क्वेश्चन रेज हुआ था एक बार, मतलब आपस डिस्कशन में, तो मैंने कहा बता दूँ, मतलब वैसा डाउट है कि किसी ने ध्यान नहीं दिया कि स्पार्किंग होती ही नहीं CI में। ओके then हाँ ये डिस्कस करते हैं। पहले देखो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मैंने बताया था आपको कि SI engine में हम लोग knocking नहीं, सुपर चार्जिंग नहीं करते हैं। इसका मेन रीज़न यही है कि जो अगर हम सुपर चार्जिंग कर देंगे SI engine में, तो जो हमारा एयर फ्यूल का मिक्सचर होगा वो हाई टेम्परेचर पर जाएगा, हाई टेम्परेचर पर जाएगा तो वहाँ पे चांसेस ऑफ ऑटो इग्निशन ज़्यादा हो जाएगा, सेल्फ इग्निशन, ठीक है, तो वहाँ knocking हो जाएगी। और अगर वही CI engine में आप देखिए तो CI engine में जो एयर फ्यूल का जो मिक्सचर है बहुत लीन होता है, ठीक है, लीन होता है, तो हमें उसको, और हम उसमें आग लगाते नहीं ना तो स्पार्क देते हैं उसको, तो हम कंप्रेस करके जलाते हैं उसको, तो वहाँ हम चाहते हैं कि हाई टेम्परेचर का एयर जाए जिससे कि हमारे मतलब उसको जलाने में आसानी हो हमें, ठीक है, ये फैक्टर है। और एक और चीज़ वो तो बता दिया मैंने कि CI में जो फ्यूल का स्ट्रक्चर होता है वो सिंपल रखते हैं, स्ट्रेट पैराफिन्स टाइप का, ठीक है, और जो SI engine है उसमें कॉम्प्लेक्स रखते हैं स्ट्रक्चर, जिससे कि देरी से जले, और उसमें सिंपल रखते हैं जिससे तेज़ी से जले। यार सिंपल सी बात है ना, देखो SI में हमारे पास आग है, हम स्पार्क दे के जला सकते हैं, लेकिन CI हमारे पास ऐसा कुछ है नहीं, तो हम चाहेंगे कि CI वाले को, CI जब फ्यूल जलाना हो CI वाले में तो कुछ उसको हेल्प मिले, इसलिए हम चाहेंगे कि उसका टेम्परेचर भी एयर का ज़्यादा हो जाए, जो एयर दे रहे हैं उसमें चाहेंगे कि उसका जो फ्यूल का स्ट्रक्चर है वो भी हल्का सा ईजी हो, जिससे जल्दी जल जाए, ठीक है, ये सब चीज़ ध्यान रखते हैं। और इनके पास SI वाले के पास है पावर, स्पार्क है इनके पास, ये स्पार्क करके जला सकते हैं, इसलिए इनके में फ्यूल भी थोड़ा स्ट्रक्चर कॉम्प्लेक्स रहता है, और सुपर चार्जिंग भी नहीं करते हैं, जिससे हम फ्यूल को गर्म, एयर और फ्यूल का मिक्सचर गर्म भी नहीं करते हैं इनिशियली। अब तो यार समझ गया, पूरा मैंने चैप्टर डिस्कस कर दिया सुपर चार्जिंग और knocking का धीरे धीरे। ओके ठीक है, तो 24 मिनट बीत गए, 10 ही क्वेश्चन हुए अभी तक। देखो तो SI में क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। Knock in the SI engine can be reduce by, तो सुपर चार्जिंग फर्जी ऑप्शन, ये कभी करेंगे ही नहीं, तो ये काटते हैं। दूसरा स्टेटमेंट सही हो गया अपने आप। थर्ड फोर्थ पढ़ लो अब, using of fuel of a long chain structure, नहीं, SI में कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, लॉन्ग चेन स्ट्रक्चर होता है CI वाले में, ठीक है। 10th का थर्ड भी गलत हो गया, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन सही हो गया। तो इंजन की स्पीड बढ़ाएंगे और CI में अगर इंजन की स्पीड बढ़ा दोगे ना तो दिक्कत आ जाएगी। तो 2 and 4 answer हो जाएगा इसका, 10th का डी। अगर मैं किसी को समझ में ना आया जल्दी बोलता हूँ ना तो वो लिखा कर कॉपी में यार, पॉइंट्स लिखा करो, क्योंकि मुझे तो पॉइंट्स याद है तो मैं बोल देता हूँ। आप अगर लिखिए उसको कहीं पे। और तो एक और चीज़, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो किसी भी और लिख रहे हो ना उसको ऐसी जगह लिखो कि जब आपका एग्जाम आए तो आपको मिल जाए, ये नहीं कि लिख के फेंक दिया कहीं, किसी कॉपी में लिख दे रहे हैं। या मैं करता था स्टार्टिंग में, जब स्टार्टिंग में तैयारी करना क्या कहीं भी लिख दिया किसी खाली पन्ने में लिख के, अब पन्ना पता नहीं कहाँ चला गया जब पढ़ने का टाइम आया उसको। तो एक स्ट्रक्चर में एक डायरी बना लो, उसमें लिखते रहो जो जो नहीं आता है आपको, तो चीज़ें कलेक्ट होती रहेंगी एक जगह पे। 10th का डी हो गया। And try question number 11th। अब थोड़ा तेज़ी से चलेंगे क्योंकि काफ़ी पॉइंट्स पर डिस्कस हो चुके हैं। देखो ये है, very high compression ratio is the favourable for the CI engine in order to attain the high mechanical efficiency without knocking, सही है बिल्कुल। दूसरा, the delay period in the CI combustion engine affect the rate of pressure rise and hence knocking, ये भी सही है। प्रेशराइज को इफेक्ट करेगा तो knocking भी को भी इफेक्ट करेगा। ओके, तो मेनली CI में होता ही है ना, CI engine में कि जो फ्यूल हमारा कलेक्ट होने लगता है एक जगह पे, अगर बर्निंग नहीं हो रही है तो इसलिए वहाँ knocking होती है। Then दोनों स्टेटमेंट सही, but they are not interrelated, कोई रिलेशन नहीं है दोनों के बीच में। तो 11th का बी हो जाएगा। 12th number करिए।
तो जो इसका मुझे कंप्लीट आइडिया नहीं इस क्वेश्चन का है, 12th वाले का, मैंने कहीं उसे पढ़ा भी नहीं। ये दिया है कि pre chamber diesels use higher injection pressure when compare to open combustion chamber. तो ये स्टेटमेंट साफ साफ डिनाई कर रहे हैं बुक के एक्सप्लेनेशन में कि ये गलत है। ये कह रहे हैं कि rate of pressure rise and the maximum pressure is lower in pre combustion chamber compare to those of open type of chamber. इतना ही एक्सप्लेनेशन दिया मैंने, वो पढ़ दिया उसको, ठीक है। और 12th का आंसर डी दिया, मतलब इन्होंने पहले स्टेटमेंट को एकदम गलत कह दिया है। आप ट्राई कीजिए क्वेश्चन नंबर 13। देखो इस क्वेश्चन में बोला गया कि मेथेन है वो methane undergoes combustion with a stoichiometric quality of air, मतलब कि पूरा पूरा cumbson हो रहा है। तो हमने सिंपल इक्वेशन बना ली, उसको बैलेंस कर लिया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक O2 यहाँ पे चाहिए और एक दो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स यहाँ पे चाहिए, इसका मतलब 4 मॉलिक्यूल चाहिए ऑक्सीजन के, तो यहाँ पे 2 हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 2 2 4 हो गए, ठीक है। और रेशियो निकाल लेंगे सीधे, किसका पूछा है, एयर एंड फ्यूल का रेशियो। तो एयर हमारे यहाँ पे है तो 2 into 1 plus 3.76 upon 1 हो जाएगा। इसको सॉल्व करिए कितना आ रहा है, ये पूरा ये सॉल्व आउट करने पे हमारा देखो 1 मोल है ना CH4 का, ऊपर इतना मोल है, तो ये आपका आ जाएगा 4.76 इंटू 2, तो 9 पॉइंट कुछ आ जाएगा, तो आंसर हमारा डी हो जाएगा, ठीक है। 13th का डी आंसर है। 14 नंबर ट्राई कीजिए।
देखो ये जो क्वेश्चन से बोला गया है कि detonation in the SI engine can be suppressed, मतलब कम कैसे कर सकते हैं detonation इन SI engine. तो पहला है क्वेश्चन कि पहला option retarding the spark plug timing, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं, हाँ पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा इंक्रीजिंग the engine speed, हाँ इससे ये कि स्पीड हाई होनी चाहिए for decreasing the detonation in the SI engine. तीसरा statement using the 10% rich mixture, ये मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, मतलब बस एक स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट बहुत कंफ्यूजिंग है, मैं डिस्कस कर रहा हूँ, उसमें से एक ये है इस पूरे चैप्टर में कि using the 10% rich mixture. तो अगर रिच मिक्सचर आप यूज करोगे तो मेरा जो एक्सप्लेनेशन है तो हाई टेम्परेचर हाई होगा, टेम्परेचर हाई होगा तो knocking हो जाएगी, सिंपल सी बात है। और जो मैंने बुक में देखा ये वी का निशान कटआउट है, वहाँ आप देखिए air fuel ratio action to be taken to knocking, make very rich, और रिच करना है मेक वेरी रिच, इसका मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा है। यहाँ इन्होंने कहा है एयर फ्यूल रेशियो और इसको हम रिच कह रहे हैं, इसका मतलब एयर का अमाउंट ज़्यादा होना चाहिए, मतलब कि हमारा जो फ्यूल है कम होना चाहिए, इसका मतलब फ्यूल जो फ्यूल होगा वो लीन होगा। मेरा तो ये मतलब इसका रेफरेंस निकल के आ रहा है मेरे पढ़ने में, और जहाँ एक्सप्लेनेशन दिया हुआ था वहाँ पर मैंने पढ़ा तो मुझे लीन ही समझ में आया पूरा पैराग्राफ पढ़ने में कि जो हमारा फ्यूल है लीन होना चाहिए टू अवॉइड the knocking. ठीक है, आप लोग भी पढ़िएगा, यहाँ तो दिया हुआ है पेज नंबर 336 के आसपास है ये है, और 334 पे एक्सप्लेनेशन पूरा दिया हुआ है। तो मेरे हिसाब से ये आंसर नहीं होना चाहिए, using the 110% rich mixture, it should be lean, it should be lean mixture to avoid the knocking मेरे हिसाब से। तो ये और इस बुक में इन्होंने इसको कंसिडर किया हुआ है, और जो दूसरी बुक है वहाँ पर उन्होंने इसको कंसिडर नहीं किया हुआ है इस स्टेटमेंट को। ठीक, तो मेरा जो आंसर रहेगा 1 and 2 रहेगा, and I will go for D. मैं 14th में डी मारूंगा, ठीक है। और जो इस बुक में दिया हुआ आंसर वो है 14th का सी, मतलब उन्होंने तीनों कंसिडर किए हुए हैं। ओके, और देखो इसी कॉन्सेप्ट पे आगे कम से कम 4 या 5 क्वेश्चन है, उसमें मैं इसी अपने हिसाब से चलूँगा कि रिच मिक्सचर को मैं नहीं मानूंगा, मैं लीन ही मानूंगा, knocking को रिड्यूस करने के लिए लीन मिक्सचर में हमेशा कहूँगा यहाँ पे। ठीक है, और आप लोग अभी पढ़िएगा कुछ, अगर आप लोग को हल कुछ और सेटिस्फाइंग कहीं और मिले तो बताइएगा मुझे भी। Okay, then try question number 15।
देखो यहाँ बोला गया है कि जो ऑटो इग्निशन की बात की है, क्या क्या इसमें इन्वॉल्व है। तो flame velocity is normal before the onset of auto ignition. तो सिंपल सी बात है कि जैसे ये था, इधर से एक फ्लेम आ रही थी, एक इधर से फ्लेम आ रही थी, आएगी अगर ऑटो इग्निशन हो जाएगा तो बिफोर this एक कह रहे हैं कि फ्लेम वेलोसिटी नॉर्मल होगी, ये भी कन्विंसिंग लग रहा है, सही है पहला स्टेटमेंट। दूसरा है कि large number of end gas elements, तो जो एंड जैसे कि हमारा ये फ्लेम फ्रंट चल के आ रहा था इधर सामने से, तो यहाँ पे काफ़ी सारे पॉइंट्स होंगे जहाँ पे ऑटो इग्निशन एक साथ हो जाए, तो इसी को हम ऑटो इग्निशन कहते हैं, ठीक है। तो ये भी सही है, फर्स्ट सेकंड सही है। Then third is pre flame reactions are responsible for preparing of end gas to ignite. अगर प्री फ्लेम रिएक्शंस होगी, इसका मतलब वो थ्रू रेडिएशन और हीट को ट्रांसफर करना शुरू कर देंगे एंड चार्ज को, सॉरी, तो अगर एंड चार्ज को बाय रेडिएशन और हीट ट्रांसफर करना शुरू कर देंगे तो चांसेस ऑफ प्री इग्निशन ज़्यादा होंगे। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी 14 15 का। एंड ट्राई क्वेश्चन नंबर 16। देखो हाँ, यहाँ पे बोला गया कि जो डीजल नॉक है कहाँ पे स्टार्ट होगा, तो इसी सेक्शन में स्टार्ट होता है, इस सेक्शन में बी और सी वाले में, ठीक है। Then answer is B 16 का। 17 ट्राई कीजिए। सही है वो, मैं जो पीछे क्वेश्चन कर रहा था बी एंड सी होगा। 17 ट्राई कीजिए, कर रहे थे आप लोग ना।
हाँ देखो अब ये क्वेश्चन पीछे से था जो मैंने कहा था मुझे नहीं आता है, तो उसी वही वाला ये क्वेश्चन है। <laughs> मतलब गलत तरीका इंडिकेशन करने का, लेकिन था क्वेश्चन जहाँ मैंने कहा था कि बहुत अच्छा समझ नहीं आता है, ठीक है। तो देखो divided chamber diesel engine use lower injection pressure compare to open chamber. देखो होता क्या है ना डिवाइडेड चैम्बर में, डिवाइडेड चैम्बर में पहले ही हम उसको स्वेल वेलोसिटी देते हैं, मतलब उसमें हम टर्बुलेंस क्रिएट कर देते हैं और जो फ्यूल और एयर की मिक्सिंग अच्छे से कर देते हैं, तो हमें वहाँ पे high pressure, high injection pressure जरूरत नहीं पड़ती है। क्यों नहीं पड़ती है? देखो अगर सिंपल हमारा चैम्बर है तो उसमें हाई प्रेशर क्यों भेजते हैं, जिससे कि हमारा एटमाइजेशन हो सके, then uniform distribution हो सके, यही रीजन होता है ना हाई प्रेशर रखने का। लेकिन हमने ये काम पहले ही कर दिया पी चैम्बर वाले में, उसका यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन और स्वेल बाई स्वेलिंग, ठीक है। तो वही यहाँ पर रीजन हो जाएगा कि high air swirl does not require high injection pressure for atomization. Okay, 17 का भी। 18th number is the repetition of question number 14। और यहाँ पे भी देखो, मैं जो पीछे जो डाउट आया था, मैंने कहा था मैं जाऊँगा लीन के साथ, तो यहाँ पे मैं लीन के साथ जा रहा हूँ, 10% leaner than stoichiometric, okay, for SI engine ignition. वहाँ पे लेकिन इन्होंने आंसर, देखो पहली बार ये जो बुक है वो रिजिड है अपने स्टैंड पे, ये लगातार रिच कहेंगे, और जो मैं दूसरी बुक जो मैं फॉलो कर रहा हूँ या स्टैंडर्ड बुक मैंने जहाँ पढ़ी हुई है वो लगातार लीन कह रहे हैं, ठीक है। दोनों लोग एकदम स्टैंड पे हैं अपने, तो मैं यहाँ भी लीन को ही करेक्ट कहूँगा। और यहाँ पर जो आंसर दिया होगा 14 का सी दिया हुआ है, रिच बोला गया है मोर देन 10%, यहाँ पे आंसर दिया हुआ है सी और मेरा आंसर रहेगा डी। ओके, अब ट्राई कीजिए क्वेश्चन नंबर 19। तो यार जहाँ जहाँ मैं कहता हूँ कन्फ्यूजन है वो आप लोग खुद भी थोड़ा चेक किया करो, यहाँ वहाँ से जाओ आगे थोड़ा सही लगेगा, जैसे कुछ ना कुछ एरर निकल के आती है कभी कभार तो सही हो जाएगी। 19 नंबर ट्राई कीजिए।
देखो यहाँ बोला गया amount of CO2 produced by 1 kg of carbon on complete combustion, ये बोला गया ना। तो कार्बन को आप जला दो, कार्बन जलाओगे O2 के साथ तो CO2 बन जाएगा। तो सिंपल कि हमारा 1 मोल से 1 मोल बन रहा है तो 1/12, और जो हमारा 1 kg दिया हुआ है कार्बन, इसका मतलब 1/12 किलो मोल हो जाएगा, ठीक है। तो 1/12 किलो मोल से 1/12 किलो मोल CO2 बनेगा। तो 1/12 किलो मोल ऑफ कार्बन का वेट तो 1 kg carbon हो जाएगा, बट जो 1/12 किलो मोल ऑफ CO2 है उसका वेट हो जाएगा बाई मल्टीप्लाइंग the 44, जो उसका मॉलिक्यूलर वेट है उससे मल्टीप्लाई कर दोगे आप, मॉलिक्यूलर मास उससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो वहाँ के आ जाएगा मास उसका, और ये निकल के आएगा 11/3, 19th का डी, ठीक है, 19th का डी आंसर। ट्राई कीजिए क्वेश्चन नंबर 20। देखो यहाँ पे यही वाला क्वेश्चन पीछे आया हुआ था, वहाँ उन्होंने पूछा हुआ था उसके बारे में बाई मोलर रेशियो पूछा हुआ था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने पूछ लिया है, यहाँ पे उन्होंने पूछ लिया ये बाई वेट रेशियो। तो मैं देखो यार क्वेश्चन हमेशा इसके थ्रू सॉल्व करता हूँ, मतलब ये मतलब इस सब का वेट लेके ऑक्सीजन का then nitrogen का, मैं कभी 29.3 जो एयर का मॉलिक्यूलर वेट होता है उससे सॉल्व नहीं करता हूँ, उससे गलती करता हूँ मैं मोस्ट ऑफ the time. उससे हो सकता है आसानी से, जैसे पीछे हमारा जो आंसर आया था 9.62 कुछ आया था ना, इसमें 29.6 मल्टीप्लाई कर दो और नीचे मल्टीप्लाई कर दो 1/16, तो आंसर यहाँ तक लगता है सेम ही आएगा, लेकिन मैं उससे प्रेफर नहीं करता, मुझे कॉन्फिडेंस उस पर कॉन्फिडेंस नहीं पता नहीं क्यों, I don't know why, but confidence नहीं है, इसलिए मैं इसी के थ्रू सॉल्व करता हूँ, मतलब एकदम बेसिक से, जैसे मैंने यहाँ सॉल्व किया हुआ है। ये ऊपर हमने यहाँ 2 मोल है तो मतलब टोटल का फिर मॉलिक्यूलर मास निकाल लिया ये करके 32 ऑक्सीजन का प्लस 28 नाइट्रोजन का, then 3.76 multiply करके ये कर लिया, अपॉन में नीचे 1 मोल ऑफ CH4 रख दिया, 1/1 × 16 ये, और सॉल्व आउट कर दिया, तो यहाँ से निकल के आ गया आंसर हमारा 17.16 आएगा आंसर, ठीक है, 20 का डी।
तो ये जो क्वेश्चन है इसमें चारों को मैच कराना, तो सिंपल आप पकड़ लो जो जो आपको आता है इसमें से। यहाँ पर 16:1 दिया तो आपको याद होना चाहिए कि lean mixture part load efficiency के लिए या फिर क्रूजिंग के लिए इन the SI engines, ठीक है। सिंपल आप मिला दो, बी का 2, बी का 2 हो गया, ठीक है। तो बी का 2 होते ही हमें ये दोनों ऑप्शन ऑब्सोलीट हो गए हमारे। हम पहुँचे अब ए पे। तो ये हमारा जो था ये 10:1, ये कहाँ पे था, आइडलिंग केस। आइडलिंग केस हम मैच कराए थे 99:1, तो यहाँ पर 10:1 लिख दिया तो वही सेम ही है रेशियो लगभग। तो SI engine में आइडलिंग, तो कहाँ पे ऐसा है SI engine में, हाँ 3, ए का 3 मैच करा दो, ये रहा आइडलिंग का केस। अगला आता है 35:1, ये अबाउट CI engine है, तो इसके बारे में बहुत आइडिया नहीं है, बस इतना पता था मुझे कि लीन होता है in the diesel cycle, lean होता है डीजल में जो हमारा फ्यूल होता है, ओके। तो सिंपल हमें डीजल, वैसे इतने से आंसर आ जा रहा है, ये हो गया आंसर हमारा ए, ठीक है। फिर भी हम डिस्कस कर सकते हैं कि अगर 35:1 तो ये डीजल के लिए है और डीजल के पार्ट लोड के लिए है, मतलब कि ये लीनर है, leaner part of the fuel है अगर पार्ट लोड पे है तो। मतलब होता होगा 32:11 होता होगा कुछ CI engine के लिए, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, लेकिन इतना पता है कि जो डीजल का फ्यूल होता है वो लीनर होता है compare to SI engine fuel या पेट्रोल इंजन फ्यूल, ठीक है। और ये जो 12:5 दिया हुआ है ये तो आपको एकदम रटा होना चाहिए, ये मैक्सिमम पावर के लिए है in the case of the SI engine, तो SI engine at the full load, ये रहा डी का 5, ठीक है। सारे आंसर मैच कर गए हमारे, 32 15 21 का ए, 22 कीजिए। तो जो 32 नंबर क्वेश्चन है हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि CI engine में हम लोग knocking सुपर चार्जिंग को प्रीफर करते हैं, बट SI engine में नहीं करते हैं। CI engine क्यों प्रीफर करते हैं? क्योंकि हमें इससे knocking की टेंडेंसी कम होती है, क्योंकि हमें जो इनलेट एयर मिलती है काफ़ी हाई टेम्परेचर मिलती है, कंपेरेटिवली हाई टेम्परेचर पे, तो knocking की टेंडेंसी कम हो जाती है। तो असर्शन में सही है, रीजन में सही है इसका, तो 22 का ए होना चाहिए। ओके, 23 ट्राई कीजिए।
तो ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो knocking होती है SI और CI में, मैंने बताया था आपको ना जो सब कुछ उल्टा होगा। SI engine में knocking होती है एंड चार्ज में, जो मतलब सबसे दूर का चार्ज है। जैसे मान लो सिलेंडर ही है, ठीक है, जो एंड चार्ज है यहाँ स्पार्क लगा हुआ है, जो एंड चार्ज होगा यहाँ भी knocking होगी, और वही CI वाले में यहीं भी knocking होगी स्टार्टिंग में ही एकदम मुंह पे उसके। ओके, तो वही यहाँ पहले स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि knocking in the SI engine due to the auto ignition of end charge and while the knocking in the CI engine due to the auto ignition of first charge, मतलब जो स्टार्टिंग में चार्ज है। ओके, तो ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड बोला गया है spark ignition engine employ lower compression ratio diesel, ये भी सही है, इतना आधा स्टेटमेंट सही है। लेकिन जो अगला इन्होंने लिख दिया ना कि fuel used has a calorific value lower than that of the diesel oil, ऐसा नहीं है, पेट्रोल का कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा होता है कंपेयर टू की डीजल। ओके, तो 23 का आंसर हो जाएगा सी। 24 ट्राई कीजिए। तो जो ड्वेल एंगल का जो कॉन्सेप्ट है ये मैग्नेटिज्म से रिलेट कर रहा है, मतलब कि फ्यूल इंजेक्शन से कुछ हो रहा है रिलेशन इसका बहुत तो आइडिया नहीं है मुझे भी, मैं जो है इसका आंसर दिए दे रहा हूँ। तो पहले बात समझा दे रहा हूँ क्या इन्होंने लिखा हुआ है। ड्वेल पीरियड के बारे, ड्वेल एंगल के बारे में बताया इन्होंने कि period measured in degree of cam rotation during which the contact point remain closed. ठीक है, आगे लिखा हुआ है dwell angle must be sufficiently large to allow magnetic saturation of primary coil. Too small dwell angle will result in lower secondary voltage, hence poor spark or misfiring. Too large dwell angle will lead to burning of condenser and the contact point due to the over saturation of binding. समझ गए आप तो, जो मैंने समझाया, जो मैंने पढ़ा समझाया पढ़ा ही है कि अगर आप बहुत ज़्यादा कम रखोगे ड्वेल एंगल तो वहाँ स्पार्किंग अच्छे से नहीं हो पाएगी और हो जाएगा वहाँ पे मिसफायरिंग। और आपने बहुत ज़्यादा ड्वेल एंगल रख दिया तो बहुत ज़्यादा स्पार्किंग हो जाएगी और आपका जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है वो जल जाएगा, ऐसा कोई लिखा है, कंडेंसर कॉन्टैक्ट पॉइंट जल जाएगा। ठीक है, तो टू स्मॉल वाले में आप वो भी लगा दो मिसफायरिंग, एंड टू लार्ज वाले में लगा दोगे कंडेंसर और इनको जल जाएगा। 2 and 3 हो गया आंसर हमारा 24 का बी।
ठीक है। और 25 रिपीटेशन क्वेश्चन नंबर 13 का मैं आंसर दे रहा हूँ 25 का सी। 26 देखो भाई सेम क्वेश्चन आ गया कि अगर आपको ऑटो इग्निशन रोकना है तो फ्यूल को आप रिच रखोगे या लीन रखोगे। तो ये इस क्वेश्चन में भी डटे हुए हैं कि मिक्सचर को हम रिच रखेंगे, और मेरा फिर वही कहना है कि मिक्सचर लीन रखना चाहिए for the to avoid the auto ignition, ठीक है। सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो मैं कहूँगा कि भाई ये 0.8 रखो। यहाँ मेनली दिया हुआ है इक्विवेलेंट रेशियो कि केमिकली क्या रेशियो होना चाहिए बट एक्चुअली क्या है, ठीक है। इक्विवेलेंट रेशियो वही होता है ना कि आपने एक्चुअली क्या प्रोवाइड किया और केमिकली, अगर इक्विवेलेंट रेशियो आपका 1 है इसका मतलब जितना केमिकली चाहिए था उतना आपने प्रोवाइड कर दिया। अगर इक्विवेलेंट रेशियो लेस देन 1 है इसका मतलब आपने फ्यूल कम प्रोवाइड किया है, और इक्विवेलेंट रेशियो मोर देन 1 है इसका मतलब आपने फ्यूल ज़्यादा प्रोवाइड किया है। तो ये कह रहे हैं हम फ्यूल ज़्यादा प्रोवाइड करेंगे, मतलब इसका इनका आंसर 1.2 है और मैं कह रहा हूँ फ्यूल कम प्रोवाइड करेंगे, तो मेरा आंसर रहेगा 0.8। ओके, 26 का इन्होंने सी दिया हुआ है आंसर और मेरा आंसर जो रहेगा ए रहेगा। ओके यार ये चीज़ आप वेरीफाई करना कहीं ना कहीं से, क्योंकि हो सकता है आपके पास दूसरी बुक, मेरे पास गणेशन मैंने उससे पढ़ा है, आपके पास अगर एक और बुक आती है, एक मोटी बुक होती है, नाम शर्मा करके कोई बुक आती है, वो बेस्ट बुक है, वो काफ़ी फेमस नहीं है IC engine के लिए, लेकिन that is the best book available in the market. क्योंकि HDI Kanpur में था तो वहाँ काफ़ी एजेड प्रोफेसर थे, 60 साल वाले, मतलब उस रेंज वाले लोग प्रोफेसर थे, उन्होंने वही प्रेफर की थी कि उन्होंने कहा था आप शर्मा को पढ़िए, शर्मा नाम में पूरा नहीं याद है, शर्मा करके था उस बुक में, उस बुक का नाम जो राइटर थे उनके शर्मा करके थे, ठीक है। तो मैं ए पे सजेशन कर रहा हूँ अपना आंसर, और इन्होंने जो आंसर दिया है वो सी दिया हुआ है। ओके, 26 हो गया, 27 ट्राई कीजिए, 27 अगेन रिपीटेशन है, 28 ट्राई कीजिए। तो यार सॉरी सब क्वेश्चन रिपीट ही हो रहा है अब, क्योंकि मैंने सारे कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग बता दिए, सारे इग्निशन वाले और knocking ये सब। Tendency of knocking in CI engine is reduce by, अगर knocking कम करनी कैसे करेंगे, पहला पढ़िए, हाई सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर, फर्जी हो गया, सेल्फ टेम्परेचर हमें कम रखना है इन the CI, high रखना है SI वाले में, गलत। दूसरा decrease in the water jacket temperature, decrease in water jacket temperature नहीं, डिक्रीज करना है हमें SI वाले में, अगर इसमें डिक्रीज करते हो तो बर्निंग ही नहीं हो पाएगी ना, कंप्रेशन में बर्निंग करनी है वैसे भी बेचारे को, और भी टेम्परेचर कम कर दे रहा वाटर जैकेट के थ्रू, तो और दिक्कतें आएंगी, तो ये भी नहीं, ये हमें ये दोनों होता है SI engine में। Injection of fuel just before TDC, injection of fuel just before TDC, ये भी सही लग रहा है। And decrease the injection pressure, इंजेक्शन प्रेशर अगर डिक्रीज कर दो तो दिक्कत आ जाएगी ना। 28 में क्या दिया, हाँ अगर इंजेक्शन प्रेशर आप डिक्रीज कर दो तो हाँ सही से वही नहीं हो पाएगा डिस्ट्रीब्यूशन या यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, एक ही जगह वो वही मैंने कहा ना इकट्ठा होने लगेगा। जो बताया ना कि उन्होंने एक क्वेश्चन आया था कि उसके मुंह पे ही होता है इस detonation, क्योंकि वो फैल ही नहीं पा रहा है, फैल कब नहीं पाएगा जब कम प्रेशर रखोगे आप। तो दो चीज़ें आप रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं? चीज़ें अगर जब हम स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस तो बहुत कम इन्फॉर्मेशन रहती है हमारे पास, जब हम धीरे धीरे आगे बढ़ते जाते हैं इन्फॉर्मेशन हमारे पास स्फीयर बढ़ने लगता है, इसलिए चीज़ें टाइम भी कम लगता है बाद में और आसान भी होता जाता है, ठीक है। जैसे तो अभी 52 मिनट हो चुके हो गए हैं, 58 28 क्वेश्चन हुए हैं और अगले आधे आधे एक घंटे में पूरा हो जाएगा, 50 क्वेश्चन हो जाएंगे अगले आधे 40-45 मिनट में 50 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। ये वाला आंसर हो जाएगा injection of the fuel just before TDC। ये आप याद कर लो क्योंकि हमने 3 रिजेक्ट किए हुए हैं, इन तीनों को रिजेक्ट किया हुआ है। और देखो अगर वही कहता कि SI engine में हमें knocking कम करनी है तो हम इन तीन ऑप्शंस को लेते ए बी डी को, वही अगर लेकिन यहाँ CI बोल दिया तो हम बस बी को लेंगे, बस सी को लेंगे। ये समझ रहे हो आप, ये आप समझ रहे हो कि नहीं? चीज़ को समझो थोड़ा थोड़ा एकदम इन्वर्स है CI और SI। अगर CI में हमें करना है knocking को कम तो हम चूज कर रहे हैं इनको सी वाले को, और वहीं अगर हमें SI में कम करना पड़ गया knocking को तो हम इसको चूज करेंगे, ए और बी को और डी को चूज करेंगे, ठीक है। 28 का सी हो जाएगा, 29 ट्राई कीजिए। उसमें बोला गया power by a 4 stroke engine working on the Otto cycle higher than the power by the 2 stroke। अच्छा ये गलत है, 2 स्ट्रोक का पावर ज़्यादा होता है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। और जहाँ तक एक बाइक आती थी क्रक्स करके, क्रक्स CRUX, उसमें शायद 2 स्ट्रोक था। ये फैक्ट आप चेक करना सही है कि नहीं तो मुझे बताना, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत पहले क्या बात कहीं सुनी हुई है कि क्रक्स वाले में 2 स्ट्रोक इंजन था। 29 का हमारे एक टीचर थे क्लास 10th में मैथमेटिक्स पढ़ाते थे, ट्यूशन पढ़ाते थे, उनके पास थी क्रक्स। 29 का क्या था, डी था, ठीक है। 30 नंबर ट्राई कीजिए।
देखो ये जो क्वेश्चन दिया है, which are the following action increases the knocking tendency in the SI engine. तो ये थर्ड स्टेटमेंट है, देखो इंक्रीज the compressor ratio, सबसे खतरनाक यही होता है, and reduce the engine speed, ये दोनों बहुत खतरनाक है, ठीक है, ये हमारे knocking को बहुत भयंकर बढ़ा देंगे। 30 का सी, 31 ट्राई कीजिए। ये है ना कि देखो इन्होंने बोला है कि हमें knocking को रिड्यूस करना है, knocking को बढ़ाना है, increases the tendency of knocking. तो पहली बात increasing the both compressor ratio और कूलेंट टेम्परेचर, तो यहाँ कंप्रेसर रेशियो आ गया तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, और यहाँ भी इंक्रीजिंग कंप्रेसर रेशियो है, ये भी नहीं, क्योंकि ये तो टेंडेंसी को कम करते हैं। दूसरा अब ये बढ़िए बी और C, increasing both speed and injection advance. तो स्पीड का तो मुझे नहीं पता, स्पीड जो है अगर आप बढ़ाएंगे तो knocking बढ़ेगी, CI वाले इंजन में बढ़ेगी knocking. दूसरा है जो इंजेक्शन एडवांस, इसका मुझे क्लियर आइडिया है नहीं, इसका मुझे क्लियर आइडिया नहीं है क्योंकि मुझे कहीं मिला भी नहीं पढ़ने को। तीसरा स्टेटमेंट इंक्रीजिंग the speed, सही है, knocking बढ़ेगी। इंजेक्शन एडवांस ये पता नहीं फिर से, मतलब हमें चूज़ तो ये नहीं दोनों में करना है। तो कूलेंट टेम्परेचर दिया हुआ है यहाँ पे कि अगर कूलेंट टेम्परेचर अगर आप बढ़ाते हो तो knocking बढ़ेगी, ये कहना चाह रहा है, लेकिन यार मुझे नहीं लगता, क्योंकि अगर आप कूलेंट टेम्परेचर बढ़ाओ तो हेल्प ही करेगा फ्यूल को बर्निंग में इन the CI engine. तो मुझे इस क्वेश्चन में डाउट है, ठीक है। तो सॉरी, जो इन्होंने आंसर दिया हुआ है 31 का सी दिया हुआ है, अगर मुझे कहीं और इसका अच्छा एक्सप्लेनेशन मिलेगा तो मैं कमेंट करके पिन कर दूंगा, लेकिन इतना मुझे पता है कि ए और डी नहीं होगा और बी और सी में से कोई होना है। तो मेन डाउट हमें यहीं पे है, कूलेंट टेम्परेचर वाले पे, ठीक है। 32 ट्राई कीजिए।
दो जो क्वेश्चन नंबर 32 है उसमें बोला गया कि हमें SI engine में knocking घटाना है, क्या करना चाहिए। तो पहली चीज़ उन्होंने बोल दी कि स्पार्क प्लग को हम एग्जॉस्ट वॉल से दूर रखेंगे, ये गलत है, ऐसा नहीं होता है, एग्जॉस्ट वॉल के करीब रखते हैं उसे, ठीक है। तो स्टेटमेंट ए और डी गलत हो गया। दूसरा कि वेज शेप cumbson चैम्बर, तो वेज ये दोनों कॉमन हो गया है इस पर, तो बस हमें चेक करना है शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस। तो ऐसा ही है सी वाला कि अगर शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस होगी तो हमें हमारा knocking कम होगी। 32 का सी हो जाएगा। तो इसी यहीं से कॉन्सेप्ट आया था हमारा मल्टी सिलेंडर वाला, फ्लेम की लेंथ को शॉर्ट करने के लिए ही हमने मल्टी सिलेंडर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। अगर सिलेंडर बड़े बड़े लगा दोगे ना सिलेंडर, तो वहाँ knocking टेंडेंसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसलिए हमने मेनली ये इसका होता है लिमिट 120 mm होता है, 120 mm से ज़्यादा हम नहीं रखते कभी भी लेंथ जो है सिलेंडर की in the case of the SI engines. Try जो 33 क्वेश्चन नंबर है वो रिपीटिशन है क्वेश्चन नंबर 1 का, सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, सेम क्वेश्चन यहाँ पे है वो, ठीक है। अच्छा इसमें अगर फिर मत हुआ जैसे यहाँ 4 4:1 दे दिया, पीछे 3:1 था तो सही है सब, 10:1 दे दिया यहाँ पे, पीछे 9:1 था, इतना समझ कॉमन सेंस लगा दिया करो यार, ठीक है। तो इसका आंसर 33 का हमारा है, 33 का आंसर दिया हुआ है कितना, ए, 34 का सी, 34 भी रिपीटेशन है। ट्राई कीजिए 35 नंबर। देखो जो मैं मुझे पीछे जो दिक्कत आई थी कि उन्होंने कहा था कि अगर कूलेंट टेम्परेचर के वाटर का आप इंक्रीज़ करें तो उन्होंने कहा था कि knocking बढ़ेगी, लेकिन देखो यहाँ पे देखो यहाँ कहा है, उन्होंने पूछा है कि किस चीज़ से knocking बढ़ेगी, तो यहाँ पर दिया हुआ है कूलेंट वाटर का टेम्परेचर बढ़ा दीजिए, इनको यहाँ चूज करना चाहिए इसको ना, लेकिन उन्होंने इसको चूज नहीं किया है। तो यही मुझे वहाँ पर कन्फ्यूजन था कि यार कूलेंट का टेम्परेचर आप बढ़ाओगे तो वो knocking, वो जो फ्यूल की बर्निंग में हेल्प ही करेगा इन the CI engine, तो knocking कैसे हो जाएगी। यही मैंने वहाँ इशू उठाया था, वही इशू तो यहाँ प्रूव हो रहा है कि उन्होंने इसको सेलेक्ट नहीं करके इसको सेलेक्ट किया हुआ कि अगर आप डिक्रीज़ करते हो कंप्रेसर रेशियो तब knocking की दिक्कत आएगी। ओके, तो 35 का सी आंसर दिया हुआ उन्होंने, समझे नहीं डाउट मेरा। वहाँ उन्होंने कूलेंट टेम्परेचर को हाई करने को चूज कर लिया वहाँ पे, और यहाँ चूज नहीं कर रहे हैं।
36, अब कुछ लोग कह सकते हैं बेस्ट चूज करना है, वो भी सही रीजन है, लेकिन मुझे मतलब बहुत सही नहीं लगता ये वाला लॉजिक कि इंक्रीज़ करने पे टेम्परेचर कूलेंट का knocking बढ़ेगी। 35 का सी है, 36 ट्राई कीजिए। देखो which are the following can not be caused by hot spark plug. तो प्री इग्निशन हो जाता है, detonation हो जाएगा, ये तो ठीक है। ये पोस्ट इग्निशन का मतलब क्या होता है समझ नहीं आता है मुझे। पोस्ट इग्निशन क्या होता है? इग्निशन तो होना ही है स्पार्क प्लग जलने के बाद, ठीक है। तो ये आउट ऑफ सिलेबस कंटेंट है, तो इसको चूज नहीं करेंगे हम, तो 2 ही आंसर हो जाएगा। ओके, 36 का बी। 37 ट्राई कीजिए। ये भी डिस्कस हो चुका है कि super charging is not suitable for SI engine. यहाँ उन्होंने उल्टा लिख दिया है कि super charging is more suitable for SI engine rather than CI। ये गलत स्टेटमेंट है, तो ये जाते ही हमारा सी आंसर हो जाएगा। 38 ट्राई कीजिए। ये भी रिपीट हो रहा है यहाँ पे कि हमें अगर knocking रिड्यूस करना है तो क्या करना चाहिए। पहली बात देखो, spark plug located near inlet valve, ये गलत है। स्पार्क प्लग लगाते हैं हम लोग एग्जॉस्ट वाल्व के पास, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, तो ये गलत होता है, ये दोनों ऑप्शन चले गए। बचा हमारा यहाँ पे बी एंड सी, तो हमें बस 4 नंबर चेक करना है। शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस, हाँ ऐसा ही है, और शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस होगी तो सिलेंडर छोटा होगा इसका मतलब, और knocking टेंडेंसी कम हो जाएगी, फ्लेम कम डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा। वही वाला मल्टी सिलेंडर वाला कंसेप्ट आ गया यहाँ पे। 38 का सी हो जाएगा। 39 ट्राई कीजिए। तो ये भी क्वेश्चन सारे अब रिपीट होंगे क्वेश्चन। देखो यहाँ पे भी बोला गया कि हमें detonation को प्रिवेंट करना है in the case of the spark engine, spark ignition engine. तो SI engine की बात कर रहे हैं, तो पहली बात टेम्परेचर कम होना चाहिए, नहीं तो आउटर इग्निशन हो जाएगा। दूसरी बात डेंसिटी कम होनी चाहिए, लीन मिक्सचर होना चाहिए। तीसरी बात लॉन्ग इग्निशन डिले, मतलब लॉन्ग इग्निशन डिले मतलब देरी से चलना चाहिए फ्यूल को, ये नहीं कि फ्यूल खुद ही रेडिएशन के थ्रू हीट लेके स्पार्क प्लग या फ्रंट में जो फ्यूल है उससे जल गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब लॉन्ग इग्निशन डिले होना चाहिए। और इसी को उलट दोगे तो CI के लिए बेटर हो जाएगा।
ठीक है, तो 39 का तीनों ही सही है, 39 का डी। 40 नंबर ट्राई कीजिए। Determined by the comparison of which, तो सिंपल सी बात है कि अगर ऑक्टेन नंबर देख रहा हूँ तो ऑक्टेन मतलब पेट्रोल की इंजन की बात की जा रही है, मतलब SI engine की बात की जा रही है। तो यहाँ पे हम सिंपल चेक करते हैं, iso octane and heptane, mixture of iso octane and heptane, ठीक है, बी 40 का दो का मिक्सचर होता है ना, iso octane and heptane का, 40 का बी हो जाएगा। 41 ट्राई कीजिए, वही CI engine वाले में होता है alpha methyl naphthalene and NC10। देखो ये जो 41 स्टेटमेंट है, 41 फर्स्ट स्टेटमेंट है, in SI engine detonation occurs near the end of combustion, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि SI में यहाँ आउट एंड पे और CI में स्टार्टिंग में detonation होता है। दूसरा, in SI engine no problem are encountered account, ये तो फर्जी स्टेटमेंट है, प्री इग्निशन होता है यार तभी तो होता है detonation, knocking होती है उसमें। और जो थर्ड स्टेटमेंट है, low inlet temperature and pressure reduces the knocking tendency in SI but increases the tendency of CI engine, वही रिवर्स हो गया यहाँ पे, ये भी सही है। 1 and 3 सही है, then answer will be D। 41 का। 42 करिए। देखो जो ये है कि to purpose of employing supercharging of an engine, supercharging हम क्यों करते हैं, मेनली हम करते हैं CI engine में, जिससे कि हम हाई डेंसिटी का जो एयर है उस प्रोवाइड कर सकें at high temperature to reduce the knocking, to supply air at the high density than the normal to reduce the knocking, और टेम्परेचर भी हाई रहता है, डेंसिटी भी हाई रहती है। ओके, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी भी अच्छी खासी रहती है सुपर चार्जिंग में। 42 का डी। 43 ट्राई कीजिए।
तो जो 43 दिया है इसमें बोला गया टेम्परेचर CI engine में डिले पीरियड किस पर डिपेंड करता है। तो चारों स्टेटमेंट आप पढ़ोगे ना, ये चार तीनों स्टेटमेंट, तो आप बोलोगे यार तीनों ही सही है, और उसे एकदम एग्जैक्ट यार एक कन्विंसिंग लगेगा आपको पढ़ने में। पहला temperature and pressure in the cylinder the, मतलब टेम्परेचर प्रेशर क्या कंडीशन है the inlet पे। दूसरा नेचर ऑफ फ्यूल मिक्सचर का स्ट्रेंथ कितनी है, लीन है कि ये रिच है। रिलेटिव वेलोसिटी क्या है फ्यूल इंजेक्शन की, वो सही से यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, या फिर कलेक्ट ही हो रहा है एक जगह। तो ये चार तीनों चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं डिले पीरियड के लिए। 43 से D। 44 is the repetition of question number 1 and answer is C। ठीक है, ट्राई 45। फिर same question, what is the objective of supercharging, to reduce the mass of the engine per brake power, सही है, ये सही है। ये जो स्पेसिफिक मास फ्लोर, जैसे देखो इंजन साइज तो बढ़ जाएगा सुपर चार्जिंग करने से, लेकिन स्पेसिफिक मास अगर देखोगे कि 1 किलोवाट के लिए कितना मास है टोटल इंजन का, तब कम हो जाएगा, वो रिड्यूस होता है। ठीक है, टोटल साइज बढ़ता है बट स्पेसिफिक जो मास है वो कम होता है, वही पर ब्रेक पावर लिखा हुआ है यहाँ पे, ये सही है। अगला है to reduce the space occupied by the engine, ये भी सही है। To increase the power output of the engine, अगर मतलब ये समझ लो आपके अगर 100 किलोवाट आपको नॉर्मल इंजन से प्रोड्यूस करना है, इतना बड़ा इंजन होगा, और 100 किलोवाट अगर विद सुपर चार्जिंग प्रोड्यूस करना है, इंजन इतना बड़ा हो जाएगा। ठीक है, अब देखो इंजन मान लो इतना बड़ा था, आपने सुपर चार्जिंग वार्जिंग वाला कंपोनेंट जब लगा दिए तो यहाँ से इतना बड़ा हो जाएगा, लेकिन इस कैपेसिटी में हो सकता है 50 किलोवाट ही जनरेट कर रहा हो और सुपर चार्जिंग करने पे 75 किलोवाट जनरेट कर रहा हो। ये कहने का मतलब है कि स्पेसिफिक मास डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो ऑल ऑफ this हो जाएगा। 45 का डी। 46 करिए। देखो यहाँ पे बोला गया diesel knock can be reduce by, तो पहला स्टेटमेंट सही है, कंप्रेसर से बढ़ा दीजिए, सही है ये। दूसरा इन्होंने बोल दिया इंक्रीजिंग the engine speed, मैंने बताया था ना कि SI में आप स्पीड बढ़ाओगे तब तो फायदेमंद रहेगा, लेकिन वही CI में काम करते हो तो उल्टा हो जाएगा, knocking बढ़ जाएगी। तो ये आप काट दो सेकंड वाला, सेकंड काटते ये सब चलेगा, एंड आंसर is C, 46 का। ठीक है, 47 करिए। तो ये तो बार बार रिपीट हो रहा है कि for minimizing the knocking tendency where should be the spark plug located near the exhaust valve. ये पीछे दो क्वेश्चन आए थे ना, वहाँ उन्होंने कहा था कि एग्जॉस्ट वाल्व से दूर रखेंगे SI spark plug को, तो वो गलत था, तो नियर the exhaust valve रखते हैं। 47 का सी। ओके, 48 ट्राई कीजिए।
देखो जो 48 क्वेश्चन नंबर है इसमें इन्होंने बोला हुआ है कि SI engine में पहले 1 माइक्रो सेकेंड के लिए cumbson हो रहा था और 1000 RPM से चल रही थी मशीन हमारी, तो कितना एंगल घूम रहा था, 6 डिग्री घूमेगा कैम हमारा, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं कि हमने स्पीड को डबल कर दिया तो हमारा एंगल कितना हो जाएगा, 12 डिग्री। तो हमें बस क्या करना पड़ेगा, वही हम 6 डिग्री एडवांस कर देंगे, बढ़ा देंगे, जिससे कि हमारा सेम टाइम मिले फ्यूल इंजेक्शन को, ठीक है। और इस क्वेश्चन में अगर आपको दिक्कत कोई लग रही है तो आप जरूर बताइए कमेंट करके, क्योंकि मैंने दो जगह क्वेश्चन चेक किया है सोल्यूशन और दोनों जगह बहुत ही वेरिएशन उन्होंने दिया हुआ है, लेकिन फिर मैंने अपने मन से इसको हल्का फुल्का सोचा फिर वही बनाया। मैंने सोचा ना कि देखो मेरा जो सोचने का तरीका था कि जो हमारा कैम है वो तो उसकी टाइमिंग डिपेंड करेगी एंगल रोटेशन पे, तो हमको उसको सेम एंगल रोटेशन देना पड़ेगा। तो पहले केस में 6 डिग्री दे रहे थे, लेकिन दूसरा जो केस जब डबल कर दिया स्पीड तो उसको 6 डिग्री नहीं मिल रहा है, उसको मिल जा रहा है 12 डिग्री, तो हम 6 डिग्री एडवांस कर देंगे। मेरा सोचने का तरीका ये था। और जो दो बुक्स दी हुई हैं उनका दोनों का अलग अलग वे करने का, ओके। तो मेरा ये है और 6 डिग्री मैंने आंसर इससे इस तरीके से निकाला और आंसर सही भी आ गया। 48 का सी, 48 का बी, सॉरी बी सही भी आ गया। 49 करिए।
देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें बोला गया है कि अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन रिक्वायर्ड। तो एक बात आप ध्यान देना कि कहीं कहीं स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो दिया रहता है, वो एयर की बात करते हैं मेनली, एयर में ऑक्सीजन भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, लेकिन यहाँ पे बस बात की गई है ऑक्सीजन की, तो हम बस ऑक्सीजन लेंगे, ठीक है, ये उसमें नाइट्रोजन नहीं कंसिडर करना है, पहली बात तो ये। और दूसरा हम मेनली हम ऑक्सीजन यूज करते हैं रॉकेट फ्यूल्स में, जो हमारी रॉकेट्स जाते हैं ऊपर, तो उसमें फ्यूल हमारा प्रोपेन होता है, propane is the rocketry fuel, okay. तो मेनली वहाँ के लिए होता है प्योर ऑक्सीजन, वहाँ उसमें नाइट्रोजन नहीं होती है, ठीक है। तो देखो पहला सॉल्व करते हैं, हमने पहले सॉल्व किया कार्बन के लिए, तो कार्बन प्लस O2 हुआ CO2 हो गया ये जल के। तो मान लो 1 किलोग्राम था कार्बन, 1 मोल इसका रहा होगा, 1 मोल इसका ही बनेगा, सेम जल रहा है ना, तो 1/12 इसका मोल, 1/12 इसका मोल, तो बस मास निकाला, 32 से मल्टीप्लाई कर दो, 8/3 हो जाएगा, 8/3 kg। और ऐसा हमारा एक ही ऑप्शन बस यहाँ पे है, ये रहा, ओके। और CO2 में अगर आप कार्बन मोनोऑक्साइड में जाओगे तो यहाँ CO है प्लस हाफ O2, मतलब ऑक्सीजन आधा ही लग रहा है, तो 4/3 आंसर आ जाएगा। तो पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, हमारा ऐसे ही आंसर निकल के आ जाएगा। 49 का C। Try question number 50। तो यहाँ बोला गया which are the following symptom shows that the combustion is necessarily complete, मतलब cumbson पूरा हो गया, ये आप कैसे जानोगे? तो सिंपल सी बात है कि अगर हमारा पूरा cumbson फ्यूल जल गया और उसमें ऑक्सीजन बच गई, ऑक्सीजन, तो हम कहेंगे हमारा फ्यूल जल चुका है पूरा। और वहीं पर अगर कार्बन बच गया या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बच गया तो हम कहेंगे कि अनबर्न्ड फ्यूल, अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन उसमें है, ठीक है। तो मतलब सिंपल सी बात है, कार्बन ऑक्सीजन बचेगा तभी ना आप कह पाएंगे कि पूरी बर्निंग हो गई है फ्यूल की। तो presence of oxygen in the exhaust.
और ऑक्सीजन पकड़ते कैसे हैं? पैरागैलिक से, पैरागैलिक होता है ना ऑरसेट एनालाइजर में। और CO के लिए होता है, CO2 के लिए होता है KOH, पैरागैलिक होता है ऑक्सीजन के लिए, क्यूप्रस क्लोराइड होता है CO के लिए। 50 का सी। सुपर चार्जिंग का पर्पज़ क्या है? रिपीटेड क्वेश्चन है। 53 का रिपीट करा 37 को, 51 नंबर आंसर। 52 ट्राई कीजिए, 52 ट्राई कीजिए, ये भी रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। तो SI में क्या होता है? SI engine बनी हुई है हमारी हाई स्पीड लो लोड के लिए, जैसे फरारी है वो होती है SI engine. और वही SUV आप ले लोगे वो ड्यूअल इंजन होता है, वही आप ट्रक ले लोगे तो होता है डीजल इंजन, ठीक है। डीजल इंजन बनता है, ट्रक बनता है हमारा लो स्पीड हाई लोड के लिए, SUV बनती है दोनों काम के लिए, स्पीड भी चाहिए लोड भी चाहिए। और जो हमारी फरारी बनी हुई है वो हाई स्पीड के लिए बनी हुई है, ठीक है। तो फरारी में SI engine, तो वही समझ लो आप, अगर वही फरारी आप हाई लोड दे दो लो स्पीड कर दो तो वो तो एकदम वर्स्ट केस हो जाएगा ना, जिसके लिए बना है वो हम यूज ही नहीं कर रहे तो वर्स्ट केस हो गया। तो low high load and low speed, high load low speed. 52 का डी। 53 ट्राई कीजिए। देखो इसे बोला है कि which are the following factor will reduce physical delay in the diesel engine, ठीक है, ये बोला गया है। तो ये देख लो आप, पहली बात सीटेन नंबर आप बढ़ा दो तो जो फिजिकल डिले है कम हो जाएगा। नहीं, फिजिकल डिले की बात कर रहे हैं लोग, तो उससे तो केमिकल डिले कम होता है ऐसा सीटेन नंबर से, तो 1 नहीं आना चाहिए। Then 1 अगर नहीं आना चाहिए तो ये बचा ऑप्शन हमारे पास 2 3 4 एंड ये बचा। थर्ड नंबर चेक करना है। देखो हाँ, यहाँ मुझे कन्फ्यूजन था यार, इंक्रीज इंजेक्शन एडवांस, ये मुझे मतलब कहीं काफ़ी खास कहीं क्लियरली पढ़ने को मिला नहीं मुझे, और इसका आंसर वेरी कर रहा है दो बुक्स में, इसलिए जो यहाँ आंसर बता दे रहा हूँ मैं 53 का दो ही डाउट थे, एक ये डाउट इंजेक्शन एडवांस वाला, यही डाउट था क्वेश्चन नंबर 31 में, लेकिन वहाँ हम इसको इसकी पर निकल गए थे क्योंकि हमारा एक और ऑप्शन आ गया जो हमें बचा ले गया था। वहाँ मैंने आपको बताया नहीं कि आप कंफ्यूज जाते फालतू में, यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ क्लियर कि इस पर डाउट है। दो, एक क्वेश्चन, एक डाउट था वो वाला रिच लीन वाला SI engine में, एक डाउट है इंजेक्शन एडवांस वाला इन the CI engine. दो डाउट इस चैप्टर में पूरे हैं बस। 52 का 53 का आंसर हमारा दिया हुआ है बी। ओके, मतलब 2 and 4 सही है, ये गलत है इनका कहना है। मैं भी कहीं चेक करूँगा, कहीं अगर मुझे मिलता है तो मैं कमेंट सेक्शन पिन कर दूंगा उसे। ओके, और जहाँ तक सीटी नंबर सवाल है, ये शायद केमिकल डिले को बचाता है, फिजिकल डिले के लिए हमारी ये सब चीज़ें हैं। 53 का बी दिया हुआ है, बट I will, मतलब मैं कमेंट करूँगा इसके बारे में जरूर, पिन कुछ ना कुछ का बताऊँगा बाद में। और 54 रिपीटेशन है क्वेश्चन नंबर, कहीं कहीं रिपीटेशन है, ये आप देख ही रहे हो, वही आ गया क्वेश्चन, मैं आंसर दे दे रहा हूँ सीधे। 54 रिपीटेशन है, बी आंसर इसका है। 55 ट्राई कीजिए। देखो यहाँ बोला गया है 55 में कि in diesel engine knocking decreases with reduce, सही है, रिड्यूस इंजन स्पीड, SI में हम स्पीड बढ़ाते हैं, इसमें कम करते हैं, ये सही स्टेटमेंट है। दूसरा, with increased engine speed quantity of fuel injected during the delay period increase, ये भी सही है, डिले पीरियड जो क्वांटिटी ऑफ फ्यूल है वो बढ़ जाएगा, और क्वांटिटी ऑफ फ्यूल बढ़ जाएगा तो knocking हो जाएगी in the case of CI engine. तो 55 का ए दिया हुआ आंसर, ए और बी दोनों हो सकता है इसका आंसर, कोई बहुत खास रिलेशनशिप नहीं है, बट ठीक है, ए दिया आंसर वो भी सही है, बी भी सही है, और डिपेंड करेगा एग्जामिनर के मूड पे। ये भी क्वेश्चन कर चुके हैं कि हाई कंप्रेसर रेशियो हम SI में नहीं रखेंगे, because high compressor ratio रखने पे जो एंड चार्ज का टेम्परेचर वो काफ़ी हाई हो जाएगा, तो knocking के चांसेस बढ़ जाएंगे। 50 का ये, और 57 नंबर क्वेश्चन रिपीटेशन है 54 का, इसका आंसर मैं दे रहा हूँ। और 58 नंबर भी रिपीटेशन है क्वेश्चन का, ठीक है। 59 ट्राई कीजिए, ये 42 का रिपीटेशन है, ये 54 का रिपीटेशन है। 59 भी रिपीटेशन है, 60 ट्राई कीजिए। 59 रिपीटेशन है क्वेश्चन नंबर 10 का।
तो यहाँ पे बात की गई है diesel fuels are compared using an ignition delay criteria, ये मुझे कंफर्म पता नहीं सही कि नहीं, लेकिन जो थर्ड स्टेटमेंट पढ़ी है आप, cetane number of alpha methyl naphthalene is assigned the value of 15, ये कंप्लीटली एब्सर्ड है, इसका 0 असाइंड होता है, 0, ठीक है। एंड सीटेन को 100 देते हैं हम लोग सीटेन नंबर, और इसको देते हैं 0 सीटेन नंबर, तो ये गलत है, तो हमारा ऑप्शन हमारा हो जाएगा बी। 61 ट्राई कीजिए। देखो यहाँ से वही क्वेश्चन आ गया कि पहले हमारा जो 1 माइक्रो सेकेंड टाइम था, कम 1 माइक्रो सेकेंड, तो उसमें जो एंगल रोटेट हो रहा है वो निकल के आ रहा है 6 डिग्री, 6 डिग्री निकालना 2 पाई, ये हो गया आपका ओमेगा इंटू टी, ओमेगा आपका 2 pi n upon d into time micro second में, तो 6 डिग्री निकल के आया। हमने जब स्पीड बढ़ा दी तो यही हो गया हमारा 12 डिग्री हो गया, ठीक, इतना समझ गए। अब आगे देखिए, हमने स्पार्किंग शुरू की थी 15 डिग्री सेल्सियस पे बिफोर TDC, ये लिखा है ना 15, तो 15 से लेके 6 घटाओ इसमें 9 तक स्पार्किंग हो रही थी, 15 से 9 तक, ठीक। और हमें अगेन हम जब स्पीड बढ़ा दें तब भी हमें स्पार्किंग इसी जोन में करानी है, तो हम क्या करेंगे देखो, इसको हम पीछे कर देंगे 6 डिग्री, 6 डिग्री पीछे करके ले जाएंगे 21 तक, 15 है ना, 15 6 जोड़ दो, यहाँ 15 है, 6 जोड़ो 21 हो जाएगा, 21 से 9 ये हमारा हो जाएगा, मतलब हम 21 तक इसे रिड्यूस करेंगे, ठीक है। न्यू स्पार्क टाइम रिक्वायर्ड ये हो जाएगा 21 डिग्री बिफोर TDC, ठीक है, क्योंकि हमारा 12 डिग्री हो चुका है वो।
तो ये वाला क्वेश्चन मुझे बहुत बहुत क्लियर नहीं है, बस मुझे ये पता है आंसर कैसे निकालना है, ठीक है। तो इसका आंसर 61 का बी आ जाएगा और 62 नंबर का सी है, 63 का आंसर है ये सब रिपीटेशन क्वेश्चन है, ये 31 रिपीटेशन है, 56 का रिपीटेशन है, मतलब रिपीटेशन है, ये डाउट है, सेम डाउट है इस क्वेश्चन में भी, तो मैंने रिपीटेशन लिख दिया 31 का। वही यहाँ भी वही डाउट आ रहा था, वही वाला रिटार्ड इंजेक्शन टाइमिंग, ठीक है। ट्राई कीजिए 64 नंबर। देखो ये जो क्वेश्चन है इन्होंने कहा pre ignition SI engine result in. Pre ignition क्या मतलब होता है कि हमने स्पार्क जलाया नहीं पहले ही। प्री इग्निशन मतलब होता है कि हमने जब बिफोर काम, मतलब काम होने से पहले जलने लगा है, ठीक है, ये समझ लो आप। तो हम जब कंप्रेस कर रहे होंगे वहीं इग्निशन स्टार्ट हो गया, इग्निशन मतलब वो एक्सपेंड होना शुरू हो गया फ्लूइड, ठीक है। तो हमारा कंप्रेशन वर्क बढ़ जाएगा ना, that is obvious thing, compression work बढ़ जाएगा ना अगर पहले इग्निशन स्टार्ट हो गया तो। ओके, इतना समझे ना, ये कॉमन सेंस है कि हम पहले चीज़ कंप्रेस कर रहे थे, अब लगा वो जिसको हम कंप्रेस कर रहे थे वही लगा एक्सपेंड करने, तो कंप्रेस करने ज़्यादा वर्क लगेगा ना। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। दूसरा इंक्रीज इन नेटवर्क, यहाँ नेटवर्क नहीं है, ये नेटवर्क है, नेटवर्क मतलब नेटवर्क जो है इंक्रीज हो जाएगा अगर प्री इग्निशन हो गया तो। प्री इग्निशन से knocking होती है और knocking से हालत खराब जाती है इंजन की, वर्क बढ़ेगा नहीं घटेगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये गलत होता है इधर चलेगा। एंड 1 3 सही हो गया ऑटोमेटिकली। हम 4 नंबर चेक करेंगे अब। Decrease in the fuel loss from engine, नहीं डिक्रीज इन फ्यूल लॉस नहीं होगा, इंक्रीज इन फ्यूल लॉस होगा, ब्लो बाई लॉसेस हो जाएंगे काफ़ी ज़्यादा अगर झंझनाहट हो गई ना इंजन में, ब्लो बाई लॉसेस हो जाएंगे, पिस्टन रिंग के थ्रू हमारा जो फ्यूल है बाहर निकलने लगेगा, उसे हम कहते हैं ब्लो बाई लॉसेस। और si engine में हम सुपर चार्जिंग ना करने का एक ये भी एक रीजन है कि उसमें ब्लो लॉसेस होने लगते हैं। ओके, लेकिन एक बात है, अगर आप बहुत सही से अगर आप सुपर चार्जिंग करा रहे हो, मतलब बहुत कंट्रोल्ड वे में, तो आप knocking को रिड्यूस भी कर सकते हो इन si engine ये। लेकिन कहीं कहना मतलब इंटरव्यू में आप कह सकते हो, लेकिन क्वेश्चन में मत कहना ये जो मैंने बताया, इंटरव्यू में आप कह सकते हो। 64 का सी, 65 ट्राई कीजिए।
देखो यहाँ दिया हुआ है कि डीजल नॉक के बारे में पूछा है, तो ये तो आप रिपीट ही हो रहा है बार बार कि a long ignition delay period increases the tendency of diesel knock. हाँ सही है, डीजल में टेंडेंसी ये नॉक को बढ़ाता है, वही अगर लॉन्ग इग्निशन डिले पीरियड अगर SI में हो जाए तो वो knocking को हटाएगा, तो ये सही है। दूसरा दिया डीजल नॉक अगर near the end of combustion, ये गलत है, स्टार्टिंग ऑफ cumbson, मैंने बताया था मुंह पे होता है एकदम cumbson, उसके knocking मुंह पे हो जाती है, जो स्टार्टिंग जहाँ फ्यूल इंजेक्शन हो रहा होगा, तो ये गलत स्टेटमेंट है और ये गलत होते ही हमारे तीनों चले गए। And answer is D. 65 का डी। 66 ट्राई कीजिए। देखो जो इसमें बोला गया है बात सही है कि गुड CI engine fuel, जो CI engine का जो फ्यूल होगा, जो CI engine के लिए जो अच्छा फ्यूल होगा वो SI engine के लिए फ्यूल खराब हो जाएगा, खराब होगा। क्या रीज़न है? अब तो कई सारे रीजन जान चुके होगे आप, ये सारी प्रॉपर्टी उल्टी है knocking वाली ना, उल्टा हो जाता है इधर से उधर आने में, तो जो यहाँ बेनिफिशियल रहेगा CI engine में वही SI जाके उल्टा हो जाएगा, मतलब सारा ही भरमंड हो जाएगा खेल। तो ये स्टेटमेंट सही है। और दूसरा इन्होंने कहा है कि whereas a CI engine fuel requires low ignition temperature and short delay period, तो ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो 60 का सी हो जाएगा। एंड 67 नंबर में वही ट्राई कीजिए। देखो जो है यहाँ पे दिया हुआ statement, while designing the SI engine the designer tries to keep the compression ratio as high as possible. तो बिल्कुल सही है कि हम हाई टू हाई रखना चाहेंगे, बस ये चीज़ का ध्यान देंगे कि knocking हाई ना होने लगे, ठीक है बस। लेकिन हाई रखने से हमारा पावर ज़्यादा मिलना है तो हाई रखना चाहेंगे लेकिन रख नहीं पाते हाई, क्योंकि उसमें knocking या detonation स्टार्ट हो जाता है। ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा, whereas in the case of the designing of CI engines the designer tries to keep the compression ratio as low as possible, ठीक है। तो ये बोला गया है एज लो एज पॉसिबल, तो इसका रीजन क्या देंगे?
क्योंकि अगर हम इसका कोई रीजन है नहीं है मेरे पास, जहाँ पहले रीजन था इसका, इन्होंने क्या दिया हुआ रीजन 67 का, चेक करते हैं। इन्होंने लिखा हुआ है designer tries to keep the compression ratio for CI engine as high as possible but it is limited by knocking and vice versa for the CI engine. इनका भी कॉन्सेप्ट सही है, बस वाइस वर्सा लगा के उन्होंने दे दिया, ठीक है। तो क्यों होता होगा CI engine में लिमिट क्यों करते होंगे, लो क्यों रखेंगे यार? हाँ वो लो क्यों रखेंगे, कंप्रेसर लगा नहीं है कि प्रेशर रेशियो का इफेक्ट आएगा इस पर। अब जो भी हो, इन्होंने आंसर इसका बी दिया हुआ, बता दे रहा हूँ मैं, लेकिन ये सही स्टेटमेंट है ये वाला पहला वाला। दूसरे का रीजन ढूंढेंगे कभी मिल जाएगा, ठीक है, नहीं तो आंसर तो मिल ही गया हमें, और रीजन तो यहाँ कुछ दिया नहीं है। 68 ट्राई कीजिए। देखो an SI engine requires greater spark advance, advance नहीं होता रिटार्ड होता है, ठीक है, ये गलत है, रिटार्ड करते हैं हम SI engine में। 68 का डी। 69 ट्राई कीजिए। ये भी दो रिपीट हो रहा है कि in CI engine increase of load decreases knocking tendency, सही है, because increase of load increases the temperature of mixture and thereby decreases the deal angle, दोनों सही है, असर्शन रीजन दोनों। तो 69 का ए होना चाहिए, ए है अभी। 670 नंबर ट्राई कीजिए। ये भी देखो 70 नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, ये बहुत खास समझ में नहीं आ रहा है मुझे। बोला गया कि the four stroke cycle internal combustion reciprocating engine runs at the higher speed than the two stroke.
than the two stroke cycle engine, तो सही स्टेटमेंट होगा। यहाँ मुझे रीजन नहीं पता, रीजन यहाँ कुछ दिया भी नहीं है इन्होंने बुक में। The separate exhaust and in, ये जो सेकंड स्टेटमेंट जो है ना ये वाला, ये तो बहुत सही है, पढ़ोगे आप लगेगा हाँ सही दिया हुआ है। बोला है कि separate exhaust and intake stroke of the four stroke engine provides greater opportunity for dissipation of the heat and heat from the critical parts such as the piston. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि इनका, क्योंकि इनका एग्जॉस्ट इनलेट पोर्ट अलग अलग होता है in the four stroke, but in the case of the two stroke अलग अलग नहीं होते हैं, ठीक है। और बहुत वो भी करते हैं, मतलब मिलते हैं एक टाइम पे, ठीक है। जब फ्यूल अंदर घुसता है उस टाइम एग्जॉस्ट बाहर निकल रही होती है इन the two stroke, तो काफ़ी फ्यूल बाहर चला जाता है, ये भी होता है उसमें। और इंजन की स्पीड हाई रखते भी होंगे क्योंकि हमारा टू स्ट्रोक में एक पावर स्ट्रोक है, अरे सॉरी टू साइकिल में एक पावर स्ट्रोक है इन the case of four stroke cycle engine, ठीक है। तो रखते ही होंगे हाई क्योंकि दो बार घूमेगा तब एक पावर स्ट्रोक दे रहा है ना। तो 70 का इन्होंने आंसर दिया हुआ है ए। 71 ट्राई कीजिए। देखो सिंपल थर्ड 70 और क्वेश्चन नंबर भी हो चुका है। ये अगर आप डाया वाया बहुत हाई रख दोगे तो फ्लेम को बहुत ट्रैवल करना पड़ेगा, फ्लेम बहुत अगर ज़्यादा टाइम ट्रैवल करती रह गई तो एंड चार्ज को हीट अप कर देगी बाई रेडिएशन, और वहाँ पे सेल्फ इग्निशन स्टार्ट हो जाएगा और knocking स्टार्ट हो जाएगी। ओके, तो flames have to having to travel, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा 71 का। 72 ट्राई कीजिए। देखो 72 नंबर क्वेश्चन बोला गया है fuel of the higher octane number can be employed at the higher compression ratio, ये सही है। In CI engine brake specific fuel consumption decreases with increasing load, with यार लोड बढ़ाए तो फ्यूल ज़्यादा जाएगा, कम नहीं जाएगा, ये फर्जी स्टेटमेंट है, ठीक है। 72 का बी होना चाहिए।
70, हाँ इसको अगर एक और एंगल से देखोगे इस क्वेश्चन को ना, इस क्वेश्चन को CI engine वाले को, सेकंड स्टेटमेंट को, कि अगर हम लोड बढ़ा रहे हैं और जो हमारा CI engine design होते हैं हाई लोड के लिए डिजाइन भी होते हैं, तो अच्छी एफिशिएंसी देंगे, तो पर यूनिट जो मास, पर यूनिट जो पावर प्रोड्यूस होगी, पर यूनिट पावर प्रोड्यूस होगी उसमें कम फ्यूल लगेगा। इस एंगल से देखो तो सही हो जाएगा स्टेटमेंट, बट उतना एंगल से नहीं देख रहा हूँ मैं, मतलब एक सिंपल अगर ओवरव्यू से देखेंगे तो ये स्टेटमेंट गलत लगता है, जिसे बोलते हैं प्रथम दृश्यता, देखने पे गलत लगा है। अब कहीं और पढ़ेंगे, अगर कुछ अगर कॉन्फ्लिक्ट आएगा तो उसको कर देंगे सही का। तो यार कोई भी यार वीडियो आप देखते हो तो उसका पहला कमेंट होता है जो पिन से पिन होता है वो जरूर देखा करो। 72 का बी लगता है मुझे, ठीक है। 73 ट्राई कीजिए। देखो यहाँ पे क्वेश्चन है कि detonation को कंट्रोल करना है तो क्या होना चाहिए। पहली बात इंजन स्पीड बढ़ाइए, दूसरा advance timing, retard spark timing, ये गलत है, तो दूसरा स्टेटमेंट एक करते ही 1 3 आंसर हो जाएगा। और देखो यहाँ पे एक ही और, making fuel air ratio very rich, तो ये जो मैं अभी तक जिस पे चल रहा था कि नहीं लीन करेंगे लीन करेंगे लीन करेंगे, यहाँ इसे मुझे सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कोई और ऑप्शन नहीं है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ इस वाले पॉइंट में बहुत डाउट है। मैंने कहा इस पढ़ना चाहिए, जैसे मैंने आपको इसीलिए वी गणेशन का कटआउट दिखाया था आपको कि वहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन वहाँ उन्होंने एयर फ्यूल रेशियो को वेरी रिच कहा हुआ है और यहाँ पर उन्होंने दे दिया है फ्यूल एयर रेशियो को वेरी रिच, लेकिन इसको चूज करना पड़ रहा है। वही डाउट है मुझे अभी भी डाउट है, इसको हम करेंगे डिस्कस अगर कहीं मिलेगा साफ साफ लिखा हुआ तो। ओके, तो यहाँ डी आंसर दिया हुआ है इसका 73 का। 74 ट्राई कीजिए। ये जो क्वेश्चन 74 है इसमें देखो कंसिडर the पहला, for best fuel economy SI in SI engine air fuel ratio should be lean, उसी को हम कहते हैं पार्ट स्पीड या क्रूजिंग, ठीक है, पूरी कंप्लीट बर्निंग होगी। दूसरा with super charging specific consumption in the compression increases, हाँ ये सही है, सुपर चार्जिंग करने से वो आपकी एनर्जी, जो सुपर चार्जर होता है वो एनर्जी आपका लेता है फ्रॉम the main power, ठीक है, इसलिए वहाँ स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन बढ़ेगा, ओके, बट इंजन का साइज घटेगा।
ओके, अगर वही आप टर्बो चार्जर लगाओगे ना तो टर्बो चार्जर से स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन कम होता है, क्योंकि वो एग्जॉस्ट एनर्जी लेके उसको कंप्रेस करता है एयर को वाले। But in the case of super charging it compresses the air by taking energy directly from the main source, that is from the और सिलेंडर। ठीक है, तो इसमें यही दिक्कत है मेनली। और जो टर्बो चार्जर है वो मेनली हमारे एग्जॉस्ट में जो हीट है उसको यूटिलाइज करता है, जो कि बाहर वैसे ही फेंकी जानी थी। तो ये दोनों सही है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, with increase of load knocking tendency in the compression ignition engine increases, ये भी सही है, डिक्रीजेस सॉरी, ये भी सही है। 74 का डी। 75 ट्राई कीजिए। तो ये जो लिखा हुआ है इंक्रीज डिले एंगल, ये मुझे गलत लगता है, लेकिन यहाँ पर जो आंसर दिया है बी दिया है, बट मेरा आंसर सी रहेगा इसमें, और यहाँ जो आंसर दिया है उन्होंने बी दिया हुआ है। ठीक है, ये इंक्रीज डिले एंगल पे जो हमारा क्या है यार, ठीक है, जो है knocking बढ़ जाएगी। जो 76 क्वेश्चन नंबर है वो करिए। तो जो 76 नंबर क्वेश्चन, आप दोनों स्टेटमेंट पढ़ोगे ना, दोनों स्टेटमेंट सही लिखे हुए हैं, गलत नहीं, कोई गलत लगेगा नहीं आपको। तो 76 का मेरा आंसर बी रहेगा, और मैंने दूसरी बुक से वेरीफाई कराया, आंसर बी है। और जो इस बुक में उन्होंने सी इसको गलत कह दिया है, सी वाले को, तो आंसर उन्होंने सी दिया है, ठीक है, बट मेरा आंसर बी रहेगा इसमें। 77 करिए।
देखो फिर वही लीन रीच वाला कॉन्सेप्ट का आया घपला है यहाँ पे। Knocking in the petrol engine is auto ignition of rich fuel entering the combustion chamber. Okay, तो ये कह रहे हैं कि रिच फ्यूल के एंट्री करने पे knocking होगी। अगला है knocking टू the, ये तो सही स्टेटमेंट है, इसी पे ध्यान देना है हमें, इसी पे। Auto ignition of rich fuel entering the, ये भी सही है स्टेटमेंट, बट इन्होंने इसको गलत कह दिया है। ये फिर वही मान रहे हैं कि हम रिच प्रोवाइड करते हैं टू रिड्यूस the knocking, ठीक है। तो इनका आंसर 78, 77 में आंसर दिया हुआ है डी। 80 ट्राई कीजिए। तो 78 क्वेश्चन पर सही, इसमें सिंपल है क्वेश्चन है। पीछे ने पढ़ा था ना कि और ऐसी वो 1:9 होता है, 1:10 होता है, वही यहाँ बोला है। इसी को उलट दोगे तो ये कितना आ जाएगा, 0.11 और 0.1 आ जाएगा, तो इसी को उन्होंने 0.08 लिख दिया है, सही है, इतना डाटा चलता है, ठीक है। Rich mixture is required because the mixture is diluted by the product of combustion, ये भी सही है। आइडलिंग मतलब वही होता है यार कि गाड़ी अभी खड़ी है, धक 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 कर रही है, चल नहीं रही है, ठीक है, उससे बहुत फ्यूल जाता है। तो दोनों रीजन सही है, असर्शन रीजन एंड बी हो जाएगा, 78 का बी हो जाएगा, 79 आ गया है। देखो इसमें बोला गया कि पिस्टन का टेम्परेचर प्रोफाइल है वो फुल लोड पे फ्लैटन होगा, near the full load in the case of liquid cooling. तो लिक्विड कूलिंग क्या हुआ यार, साफ साफ वो बात है कि वो लिक्विड जो है कूल हीट को निकाल के चला जाएगा, तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर का वेरिएशन नहीं आएगा, मतलब फ्लैटन हो जाएगा वो। और वही in the case of the air cooling उतना एयर एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, तो वो जो स्टीप हो जाएगा, मतलब कि टेम्परेचर का वेरिएशन रहेगा इन the piston. तो वो ये कहना चाह रहे हैं। तो ये होता क्या है, due to the heat capacities, तो असर्शन सही है, रीजन सही है, then answer is A इसका। एंड जो 80 नंबर क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, क्वेश्चन नंबर 10 को रिपीट कर रहा है, इसका आंसर बी। ओके, तो चैप्टर खत्म हुआ ये वाला। And thank you for such a long time, आपने इतने लंबे टाइम में प्रैक्टिस की, 1 घंटे 50 मिनट का वीडियो हो चुका है। और please subscribe channel and tell your friend about this practice session. Okay, thank you, all the best for your exams.